हाँ बभीता, तुम्हारी कसम बभीता, था लिया ना थाना मैंने, क्यों परिशान कर रही हो अभी लेक्चर लेने जा रहे ना, हाँ यूट्यूब पे, हाँ व्यूज नहीं आ रहे ना, कुछ आइडिया बताओ जिससे व्यूज आ जाए, किस पे वीडियो बना दे, नीट प अच्छा, लेटिस्ट अफडेट, अच्छा, वेरी बिग न्यूज, अच्छा, अच्छा, यसे लिख दे, फिर क्या करें, अंदर क्या बताएंगे, कि वच्चों अभी कुछ नहीं है, अभी पढ़ो, पता के चले हैं, बस यह करना है, नहीं, अच्छा, लाइव जाएं, लाइव जाके क्या करें, एक घंटा लाइव रहें, अच्छा, एंटिया की वेबसाइट खोल के कुछ इधा-धर की बाते करें, अच्छा, अच्छा, वेबसाइट इधा-धर घूमते रहें, बढ़ियां, बढ़ियां, यह तो सही है, मोटिवेट, ओटिवेट, हाँ, सही, फिर क्या करें अच्छा लास में बोलने कि बच्चो नेक्स अपडेट आई की तो आपको बता देंगे अभी आप पढ़ाई करो भी कुछ कंफर्म नहीं कह सकते हैं अच्छा पर एक बात बताओ यह जो बच्चे हैं यह नीट की तैयारी कर रहे हैं तो डॉक्टर बनने वाले तो बहुत पढ़े लिखे बच्चे इनका तो आई क्यो लेवल बहुत अच्छा होगा भाई यह तो लोगों की जान बचाएंगे तो यह सब समझ नहीं जाएंगे कि हम खुद से एंटेगे वेबसाइड पर देख सकते अच्छा नहीं समझते अच्छा पिछले साल भी खु जब न्यूज आएगी तो बता देंगे बविता तुमसे मैं ब्रेक अप कर रहा हूं ऐसी गंदी बाते करते बच्चो के लिए वन ट्यू थ्री हलो बच्चो क्या हाई चाल बढ़ी आए एकदाम स्वाई वेलकम ओल आफ यू तो आर ब्योडिफुल सा चैनल फिजिक्स वा उमीद की chemistry और biology चल रही है हमारे चैनल, competition वाला पर तो आपने नहीं देखी है तो competition वाला पर जाकर देखें आज हमारे physics के day number 7 में हम पढ़ने laws of motion आज है उसका lecture number 2 और lecture number 2 में हम पढ़ेंगे बहुत ही important important concept जैसे की spring force जो की काफी confusing लगता है बच्चों को उसके बढ़ियां-बढ़ियां सवाल करेंगे, previous year question करेंगे, सारे concept सीखेंगे then we will go to pseudo force, pseudo force के important important questions करेंगे, concept पढ़ेंगे और PYQ करेंगे, then we will study Newton's third law, अब third law बहुत छोटा है तो उसको बहुत असानी से पढ़ सकते हैं then conservation of momentum का हम लोग से introduction पढ़ेंगे, in depth conservation of momentum आप पढ़ोगे मेरे साथ work energy के बाद, collision collision के time, तब वहाँ पे conservation of momentum, center of mass के बाद, वहाँ पे in detail चलेगा and then we will cover a very important topic today and that is rocket propulsion, बाकी regular drill सबको पता होगी क्या क्या करना है, अच्छा वो drama क्या था, देखो वो drama क्या था, तुम समझ गया हो, उससे क्या message निकल ला है तुमको समझ में आ गया है, अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो, इन सब बक्वास के चक्कर है, मत पढ़ना, एक तो व अरे अरे एक बार क्लिक मारना, अरे देखना, छोटा वीडियो देखना, यहाली मैम ने फिरने पढ़ा है, अरे यह सन्य बनाया है ना, देखना, तो वो बार बार तुमको सैतान की तरह देता रहेगा, तो उससे जितना दूर रहो उतना अच्छा, हाँ regular drill पता है, क्या है, लेक्चर देखते वक्त वीडियो को, जहां पे सवाल आए, वहां पे वीडियो को pause करना है, question कुछ से try करना है, जब question नहीं हो, तब pause बटन खोल कर वीडियो को देखना है, लेक्चर खतम होने के बाद, इस lecture से related practice sheet solve करनी है, practice sheet में क्या होते है, इस lecture से जुड़े 20 से 30 उमीद बैच पे, click करेंगे, buy now का option आएगा, potential नहीं लेंगे, zero fee है, buy now पे click करते हैं, आप free of cost वहां पे enroll हो जाओगे, वहां से आप practice sheet डाउनलोड करके सवाल लगा सकते हो, अगर practice sheet के question फस भी जाते हैं, तो आप उसके video solution भी free of cost उसी उमीद बैच के अंदर देख सकते हो, सारी कहानी clear, शुरू करते हैं भाई, तो आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, spring force पढ़ेंगे, pseudo force पढ़ेंगे, third law पढ़ेंगे, और rocket propulsion पढ़ेंगे, ठीक, चलो शुरू करते हैं, तो start करते हैं spring forces, क्या है कहानी, if a spring is stressed by distance x, from its equilibrium position, बेटा, equilibrium position जब spring unstretched हो, या uncompressed हो, अप यहां से, मैं spring पे कुछ force लगाऊं, f external, और spring को x खीच दूँ, spring में खिचाओ ले आऊं कितना, x, एक्दम basic बता रहा हूं, कितना खिचाओ ले आया, x, एक्स, तो बेटा, spring में यदि मैं x खिचाओ ले आऊंगा, तो spring में क्या लगने लगेगी, एक restoring force, जो इसको वापस ल लाना चाहेगी, ठीक, आपने इसे किधर खीचा है, आगे की तरफ x खीचा, तो spring force किधर लगेगी, पीछे की दरफ, इसको वापस लाना चाहेगी, restore करना चाहेगी, और spring force की value होती है, k into x, और k होता है spring का constant, जो कि spring के material पे depend करता है, spring की length पे भी depend करता है, length के inversely proportional होता है, यहां तक बात समझ में आई, कि अगर आप x इधर खीचोगे, तो spring force उसके opposite direction में लगेगी, कई लोग कहते है, spring force minus kx है, plus minus को मारो, गोली, ठीक है, minus kx के क्या बताते हैं, कि अगर x इधर है, तो force minus x के direction में लगेगी, opposite direction में, इसलिए f is equal to minus kx लिखते हैं, अरे हटाओ, direction ख खीचोगे, तो पीछे spring force आएगी, और spring को दबाओगे, तो spring force सामने को आएगी, opposite direction में, जिधर भी x होगा, जिधर भी आप displace करोगे spring को, उसके opposite direction में spring force होती है, second वाला देखो, if spring is compressed by x from its equilibrium position, यह equilibrium position है, यहां से आपने force लगाई, f external, और spring को compress कर दिया, spring को आपने x distance compress कर दिया, अब spring force किदर लगेगी, देखो, displacement इधर किया है, तो spring force इसके opposite direction में, कितनी, k into x, अगर k इसका spring constant है, तो जब spring को यूँ खीचा, तो spring force opposite direction में, खीचोगे, तो वापस ले जाना चाहेगी spring को, और जब spring को आपने दबाया, तो spring force फिर से opposite direction में, आपने दबाने कोशिश की, spring force opposite direction में, कितनी होती है, k x होती है, minus नहीं लगाएगे, direction खुच से सोच लेंगे, खीचा तो अंदर, दबाया तो बाहर, k क्या होता है, spring का constant होता है, spring के material पर depend करता है, और spring की length से inversely proportional होता है, आगे इसकी बात और कर लेंगे, चलो, अब यह यह स्याम है, यह स्याम, और बाबुराओ किदर है, तुम हो बाबुराओ, ठीक है, तो तुम बाबुराओ हो, हलो, कभीला speaking, ठीक है, तो यह राजू है, यह श्याम है, हेरा फेरी से यहां आ गए, ठीक है, यहां भी हेरा फेरी होगी, इन्होंने क्या किया, राजू ने इस spring force आएगी इधर आएगी कि ने जब आप इधर खी ओगे राजुने इसको इधर खीचा तो spring force अंदर को कितनी होगी बेटा यहाँ पे spring force f sp कित्ती होगी k x1 और जब श्याम इसको इधर खीचेगा जब श्याम इसको इधर खीचा कितना खीचा X2, तो spring force पीछे को लगेगी है ना भाई, आप इस तरफ displacement कर रहे हो तो spring force पीछे को, इधर की spring force बेटा कित्ती हो जाएगी K X2, बोला सही है, इधर इसने X1 कीचा तो पीछे spring force कित्ती हुई K X1 इधर इसने X2 कीचा, तो पीछे spring force कित्ती हुई K X2 और यह हो गई आपकी हेरा फेरी, यह गलत है concept यह concept गलत है, यह concept गलत है जिस तरह से आपकी syllabus में एक massless string में पिछले lecture पढ़ाता, massless string में हर जगह tension सेम होता है पढ़ाता, एक massless string में हर जगह tension सेम होता है उसी तरह से एक massless spring में हमाई syllabus में massless spring ही है प्रिछे लेक्षन पढ़ा तक नहीं, कि tension remains same until string remains same, जब तक string same थी तो हर जगे tension same, इसी तरह से हमारे syllabus में massless spring है, और उसमें हर जगे spring force क्या रहती है, same, if spring remains same, the spring force remains same, just like tension, एक ही spring के अंदर दो spring forces अलग-अलग नहीं हो सकती, जिस तरह से एक string में दो अलग-अलग tension नहीं होती, अगर string massless है तो, अगर string massless है तो पूरी string में tension क्या होगी, same, उसी तरह से अगर spring massless है तो पूरी spring में force भी क्या होगी, same होगी, पूरी spring में force क्या होगी, same, तो ये कहानी गलत हो गई, अब इसको सही करना पड़ेगा, कैसे सही करोगे, यहाँ पे गलती हुई है, और यहाँ यह दोनों forces same होनी चाहिए, कैसे same होगी अब सुनो, actual में spring का elongation कितना है, मुझे बताओ, what is the net elongation of spring, what is the net elongation of spring, अगर मैं net elongation को x बोलू, तो कितना होगा, यह original length थी, इन्होंने x1 इधर खीचा, इन्होंने x2 इधर, तो total कितना खिच गई, x1 इधर खीच गई, x2 इधर, तो total length कितनी बढ़ गई, x1 plus x2, इधर x1 बढ़ी, इधर x2, तो total length कितनी बढ़ गई, total length बढ़ गई x1 plus x2 now this is the actual elongation ये ये इसका actual elongation है अब spring force बेटा कित्ती होगी इसमें अब इसमें spring force कित्ती होगी fsp होगी k into x not x1 not x2 जो total elongation होता है या total compression होता है उसको x लेते हैं ये बात याद रखना ये नहीं कि इधर x1 तो इधर spring force kx1 लगा दी इधर x2 तो इधर spring force kx2 नहीं total elongation इधर से x1 इधर से x2 x1 plus x2 अब spring force कित्ती होगी kx या k into यहां की spring force और यहां की spring force क्या होगी बराबर होगी तो note कि अगर आपके पास massless spring है जो कि आपके syllabus में सारी spring कैसी दी जाती है massless दी जाती है तो उसमें क्या होगा बेटा fsp same for whole spring पूरी spring में जो fsp है वो क्या रहेगा same रहेगा change नहीं होगा ठीक है clear है तो यह हेरा फेरी आपको समाझ में आ गई यह राज्यू इस स्याम चलो आगे बढ़े मार इसकी खुपडिया उड़ा दे चलो आगे बढ़ते चल the extension of spring for equilibrium position is क्या बोल रहा है कि यह spring कितना extend होगी इसका x कितना होगा stretching कितनी होगी for equilibrium हो गया क्या बेटा यह mass इस spring से रटका हुआ है नीचे क्या लगेगा इसका weight mg तो mg की वएज से यह नीचे गिरेगा और जैसे ही यह नीचे गिरेगा spring force उपल लगेगी spring force कितनी होगी kx जैसे जैसे यह नीचे गिरता जाएगा x बढ़ता जाएगा spring force बढ़ती जाएगी एक टाइम ऐसा आएगा कि इसका नीचे की तरफ weight mg और spring force दोनों बराबर हो जाएगी ठीक तो हम क्या करेंगे इसको बहुत धीमे धीमे नीचे लेके जाएगे है ना बहुत तेजे से नीचे लेके जाएगे तो यह work energy का सवाल हो जाएगा तो इसमें एक चीज होनी चाहिए कि यह कैसे जाएगा when when m moves slowly अगर बच्चो यह m बहुत तेजी से जाएगा तो यह work energy का सवाल बन जाएगा ठीक है तो वो work energy में पढ़ेंगे conservation of energy लगता है तो अच्छा तो m slowly slowly नीचे जाएगा किस की वैसे mg की वैसे नीचे mg लगी यह नीचे खिचा उपर spring force ठीक है कितनी kx यह और नीचे खिचा kx और बढ़ी एक time पर दोनों force बराबर बस यह तो करना है तो माल लेते हैं कि यह spring x distance खिच गई और यह mass m यहाँ कहच गया इस time बेटा mass m पर कौन-कौन फोर्स होगी नीचे की तरफ mg उपर की तरफ fsp और दोनों क्या होंगे बराबर होंगे है ना क्योंकि mass m किसमें पहुच गया है एकली बिरियम में और यह चीज कैसे हुई है slowly slowly mass m को धीमे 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 नीचे लेके गए हैं तो इकलीबिरियम के लिए बिटा fsp is equals to mg spring force कित्ती होती है बिटा k into x is equals to mg यहां से x की value कित्ती हो गई mg बटे k तो x कितना हो जाएगा mg बटे k condition याद रखेंगे जब mass को धीमे धीमे नीचे ले गए हो अगर यही mass बिटा तेजी से नीचे जाए suddenly देखो क्या करते हैं mass को पकड़ के धीमे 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 नीचे आ जाए रहे हैं अचानक से अगर छोड़ दोगा अगर यही mass if m drops suddenly अगर m बहुत suddenly नीचे गिरेगा तब बिटा यहां पर energy conservation लगेगा तो हम लोग बाद में पढ़ेंगे जब अगर energy पढ़ेंगे तो अगर m suddenly गिला तो energy conservation तब फोर्स एक्वेट नहीं करेंगे तब बिटा एक्स की वेलू आएगी 2 mg बटे के अभी के लिए डेटा रख लो अपने पास कि माल लो exam में जो सवाल है उसमें लिख दिया m drops suddenly या m drops slowly तो slowly drop करेगा तो यह आएगा कुछ ना लिखा हो तो इसको मारेंगे कुछ ना लिखा हो दोनों में से mention ना हो तो यह मानेंगे हम लोग खुद से otherwise अगर suddenly लिखा है तो इसको मारेंगे चलो आगे बढ़ते हैं first part हो गया the extension of spring for equilibrium position यह first part हो गया यह second part इस बार बता है spring कितना खिचेगी थोड़ा सा complex system है पर असान है करना देखो क्या होगा सोचो spring कितना खिचेगी यही तो सवाल है the extension of spring for equilibrium position बेटा नीचे क्या लगेगा mass पे weight mg mg से यह mass नीचे खिचेगा string में tension आएगा mg से नीचे खिचेगा string में tension आएगा tension pulley को नीचे खिचेगा pulley spring को नीचे खिचेगी खीषते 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 एक समय ऐसा आएगा कि जो spring की force है उपर की तरफ बन रही होगी और जो tension लगए पुली पे नीचे की तरफ वो दोनों फोर्स बराबर हो जाएंगे, नहीं समझे, इस मास पे किदर फोर्स लगेगे नीचे, किती? mg और उपर क्या जाएगा tension T आचा याह पर भी tension T लगेगा, यहांपर भी tension T फुलि को नीचे कौन खीचेगा tension यह कैतो mg लगा पुलिंचे tension खीचा जब tension फुलि हीचा नि फेली को नीचे कीचा उपर क्या लगी आएगा मानते हैं कि यह X खिज गया मानते हैं कि यह X खिज गया ठीक है अब यह X खिज चुका है ठीक अब देखो इस मास पर कित्ती फोर्स लगी की नीचे Mg स्ट्रिंग में यहां Tension T और यहां भी तो Tension T बनेगा पुली पर नीचे की तरफ और यहां भी Tension T बनेगा भाई पुली की जरा condition देखो पुली की condition नहीं देखोगे पुली से प्यारी नहीं है तुम्हें जीवन में मास पर नीचे Mg लगा उपर Tension T और पुली पर नीचे की तरफ Tension T और इस तरफ भी नीचे की तरफ Tension T और पुली पर उपर कौन सी फोर्स लगेगी? T FSP उपर FSP लगी नीचे Tension T T मास समझ में आ रही है ये मास नीचे Mg से खिचा पुली को किस ने खिचा? टेंशन ने जैसे पुली नीचे खिची इसमें खिचाओ आया Spring Force उपर लग गई अब अगर हम पुली की बात करें पहले पुली पुली की बात करें हम लोग पुली तो पुली की बात करें तो उपर FSP नीचे T और T 2T लग रहा है पुली को ध्यान से देखो पुली पे उपर क्या लग रहा है? FSP नीचे क्या लग रहा है? इधर से T और इधर से भी T तो हमें equilibrium position के लिए तो बताना है देखो, the extension of spring for equilibrium position, तो अगर pulley equilibrium में होगा, तो जितनी उपर force होती, नीचे, इधर से भी T, इधर से भी T, 2T के बराबर, बहुत बढ़ी है, FSP को क्या बोलेंगे बिटा, K into X, so K into X is equals to 2T, अपने को निकालना क्या है, extension, यानि X निकालना है, तो FSP ज़िए KX अब दिया, अब T नहीं पता मुझे, तो यार T यहां से निकाल लो, इस mass के equilibrium से, M का equilibrium देखो, M पे कौन सी force लग रही है, नीचे, M G, उपर T, तो T किसके equal हो गया, M G के, तो यहां पे M G चिपका दो, KX is equals to 2 M G, बिड़े ऐसे X की value कित्ती आगी, प्यारा बेटा, राजा बेटा, नना बेटा, 2 M G by K, मेरे राजा बेटे, और मेरी रानी बेटियों, कितना आया, 2 M G by K, clear है, X is equals to, 2 M G by K, ठेक है, एक बात मैं specify कर दू, कि मैं पढ़ाने वाले, सभी educators की, अपने तहे दिल से, बहुती जादा, बोलो हलक, बोलो, diplomacy, मैं तहे दिल से, बहुती जादा, सभी teachers की, बहुत जादा respect करता हूँ, good, very good, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, तो ये हो गया, सभी की respect करता, थ्लोट टाफ होता है, हाँ, but of course, maximum की करते हैं, ठीक है, सभी की, हाँ, सभी की, सभी की, सभी की, जुट बोला था, मैं सभी की, बहुत respect करता हूँ, आगे बढ़ते हैं, तो ये हुआ, x is equals to mg, next, find the extensions, in both the strings, find the extension, इन दोनों string में, आपको extension, खिचाओ निकालना है, दोनों string में, करें भाईया, कई से खिचाओ निकलेगा, क्या खिचाओ आएगा, है न, क्या खिचाओ आएगा, बहुत असान है, free body diagram बनाओ, बहुत बढ़ियाँ सा, क्या बनाओ, free body diagram, सर यह तो पढ़ाया है नहीं आपने, आरे यार, forces बनाओ सब पे, आप forces बनाओ, 1 kg पे, और 2 kg पे, दोनों में आपको क्या मिल जाएगा, extensions in both the strings, springs, इसमें कितना extension हुआ, और इसमें कितना किचाओ आया, आओ देखते हैं, next page पे, आजो यह, तीटू मामा, देखा है क्या, तीटू मामा, तो उपड़ टीटू मामा लग रहा है, और नीचे, 2G लग रही है, इन्होंने spring force को टीटू बोल ला है, तो मैं कोई दिक्कत है, टीटू हो, टूटा हो, टीटू, यह हो गया, 2kg का खेल, अब आओ यहां पे आओ, बेटा, इस spring में, टेंशन कितनी है टीटू, और यारे, spring force को टेंशन बोल सकते हैं, पूरी spring क्या रहती है, तो उसी spring force को इन्होंने, टीटू बोला, तो बेटा, यहां पे, किदर लगेगी T2, इस तरफ, है न, नीचे की तरफ, तो यहां पे नीचे की तरफ, spring force T2, just like tension, you treat spring force just like tension, and your tension is gone then, treat spring force just like tension force, and then your tension is gone, ठीक, तो यहां पे spring force उपल लगी, T2, और यहां पे spring force किदर लगी, नीचे, कित्ती लगी वहाँ पर T2 लगी कित्ती लगी T2 लगी अच्छा ये हुआ और बताओ इस पे और कौन सी फोर्स लगेगी इस पे इसका वेट लगेगा नीचे की तरफ 1 into G और बेटा जब ये ऐसे नीचे दबेगा जब ये ऐसे नीचे दबेगा तो उपर भी स्प्रिंग फोर्स लगेगी उपर वाले में स्प्रिंग फोर्स कित्ती लखी हैं हमने T1 उपर में कित्ती लखी हैं हमने T1 उन्हें खुद लिख लखा है वेरेबल तो जब ये ऐसे नीचे की तरफ खिचा तो उपर स्प्रिंग फोर्स T1 अब individual masses लोग खेल खतम करो, 2kg को पहले उठा लेते हैं, 2kg को उठा लो, उठा लिया सर घर से, अब क्या करें, kidnapping हो गई 2kg की, ये रहा 2kg, 2kg की अगर हम बात करें बेटा, तो नीचे की तरफ 2g force लग रही है, उपर की तरफ T2 mama force लग रही है, तो बेटा अगर 2kg equilibrium में हैं, तो ये डोनों forces बराबर होंगी, तो हम लिखेंगे T2 is equal to 2g, T2 क्या है बिटा, T2 is the spring force, T2 क्या है, T2 पीडा है स्प्रिंग Parts है, और स्प्रिंग कितनी होती है, के इन टु एक्स, अब इसमें कितनी stretching हुई, माल लेते हैं इसमें stretching हुई, x2 की, और माल लेते हैं इसमें stretching हुई, x1 की इसमें stretching वानी हमने x2 उसमें stretching वानी हमने x1 तो t2 की जगे क्या put करोगे कितना खिचा है ये x2 तो क्या लिख दोगे k2 into x2 देखो अभी भी कई लोग रुके हुआ इमें पर ये इधर t1 क्यों लगा उधर t2 spring force को tension force की तरह deal कर जिंदगी की आधी परिसानी वहीं पे खतम बहुत concept चाहिए तो मेरे class 11 के पुराने आप full length वीडियो देखो तो यहाँ पे तो t2 की जगे क्या put कर दिया मैंने kx2 क्योंकि spring force t2 2g नीचे spring force उपर कितनी लग गई kx2 है ना so k2 into x2 is equals to 2 into g g की जगे 10 put कर दिया हो so k2 कितना है बेटा 100 into x2 is equals to 2 into 10 तो 0 से 0 मर गया x2 की value हो गई 2 बटे 10 यानि 0.2 si units में है तो meter चलो अब बात करते हैं 1 kg की 1 kg की बात की बेटा 1 kg पे लगने वाली force नीचे की तरफ t2 मामा देखो इस पर t2 उपर तो इस तरफ लगी तो यहाँ पर इस तरफ लगी तो यहाँ पर इस तरफ लगेगी एकदम तो t2 नीचे 1 g नीचे और उपर क्या लगी अभी जीवन में वहीं फसे हैं देखो इस प्रिंग के concept में फसे रह जाओगे जितना बता रहे हैं उतना मानू अभी तो स्प्रिंग कटने फुटने की बात आएगी चलो तो वहाँ वापता है 1 kg पे 1 kg पे नीचे की तरफ कितनी नीचे फोर से t1 वामा तो अगर इसका एक लिए वीडियम लिखें तो हम लिखें के t1 equal to t2 plus 1g बैटाई आसा hetky 2 किसके बचापर है 2g के बराबर है T1 is equals to T2 plus 1G, T2 किसके बराबर? 2G, तो यहाँ पे 2G plus 1G, 3G, so T1 is equals to 3G, अब T1 क्या होगा? K1 into X1, so K1 into X1 is equals to 3 into G की जगे 10, K1 कितना है? फिर से 100 है, तो 100 into X1 is equals to 3 into 10, एक 0 से 0 मर गया, X1 3 बटे 10, तो X1 कितना हो गया? 0.3 meters, कितना हो गया? 0.3 meters, clear? 0.3 meters, so यह हो गया 0.3 और यह हो गया 0.2, answer क्या होगा? 0.3, 0.2 meters, clear? तो इस सवाल से हमने क्या सीखा? हर सवाल से हम लोग कुछ सीख रहे हैं, इस सवाल से हमने सीखा कि इस प्रिंग फोर्स को कैसे ट्रीट करो? टेंशन फोर्स की तरह ट्रीट करो. एक एक करके सारे कन्फ्यूजन इस प्रिंग के मैं खतम कर दूँगा और आपको समरी सारी समझा दूँगा, तरहा ट्रीट करो. clear है? आगे बढ़ा जाए? चलो, आगे बढ़ते हैं. next, question number 3, the masses are in motion. कौन से masses ये? अच्छा, ये motion में है. ठीक है? तो motion में क्यों हो या? resonance में पढ़ लो? हे, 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 very, very poor joke सार. the masses are in motion. the reading of spring balance in kg will be. इस spring balance की reading in kg कित्योंगी लिख दिया है, the reading of spring balance in kg. spring balance क्या measure करता है? spring balance अपने उपर लगा हुआ actually weight measure करता है. जो उसके अंदर spring force आती है, वही weight measure करती है. तो इस बात को भी लिख सकते हो. spring balance measures weight. और बेटा, वह weight किसके बराबर होता है? FSP के. जो spring force आती है, उसके बराबर weight होता है. यह कह रहे हैं, खेर किसमें measure करो? kg में. तो actually यह weight तो newton में होता है, यह कह रहे हैं, kg में measure करो. overall आपको इसकी reading बतानी होती है, इसकी reading क्या होती है? कि इसके उपर कितनी force लगा है? यहां लिख दिया. Spring balance, देखो हर सवाल में कुछ नहीं-ने concept ला रहे हैं. अब मालनों spring balance की reading पूछ लिया. तो spring balance की reading का मतलब क्या पूछ रहा है? Spring balance measures weight. आपसे पूछ रहा है कितना weight इससे टंगा हुआ है? ठीक है? या कह दो आप FSP पूछ रहा है, इसकी reading पूछ रहा है. तो आपको होगे सर 3 और 6 नौने. इसकी reading, इसकी reading क्या है? FSP. गुमार फिरा की क्या बताना है आपको? FSP. इसकी reading क्या होती है? FSP की इसमें कितनी force लगी? spring पे कितनी force. FSP बताना है आपको. ठीक है, तो अब यहां प भाई, 6 kg क्या है? भारी है. तो 6 kg नीचे किनने लगगा? acceleration A से. और 3 kg उपर जाने लगगा? acceleration A से. है की नहीं? देखो, लिख रखा है. दमा से जारेन? motion. मोसन में है. तो 6 kg नीचे किनने लगगा? acceleration A से. 3 kg उपर. टृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृृ डालना है वीडियो में तो हो खिया फोला था यह से नीचे गिर्ण यह उपर आया मीं इहां पर टैंशन टी यहां पर नीचे यहां पर टैंशन बैव बाई जो स्प्रिंगैस को कौन नीचे खीच रहा है तो जो स्प्रिंग फोर्ष डबलप होगी जी हाँ, जे spring force developed होगी, वह किसके बराबर होगी टूटी के, किसके टूटी के, जो spring force developed हुई, वह किसके spring force दिखाई पढ़ लई है, जो spring force damaged, जुह यहाँएट होगी वह किसके बराबर होगी, cancelONד Quindi तो यह जो spring force यहाँ पर develop हुई, यह किसके बराबर हो जाएगी 2T के, तो अपने को spring force ही चाहिए थी, so FSP है कि नहीं, यह acceleration है यह इधर, यहाँ tension T, यहाँ नीचे की तरफ tension T, तो पुली पे नीचे कितनी लग रही है, 2T, उपर क्या लग रही है, FSP, so FSP is equal to 2T लिख दिया एटवड मशीन का था, और एटवड मशीन के लिए मैंने आपको मेंटास जिन्दगी बताया था, क्या बताया था, मेंटास जिन्दगी, tension निकालने का तरीका क्या था, 2M1, M2 upon M1 plus M2 multiplied by G, खतम बेटा, so 2M1 कितना है 3, M2 कितना है 6, upon 3 plus 6 हो गया, 9 multiplied by G, 3 बन जा 3, 3 ती जा 9 3, 2's are 6, 2, 2's are 4G, so tension कितनी है बेटा, 4G, कितनी आ रही, 4G, so FSP कितना हो जाएगा, 2 into 4G, बोलो समझ में आया tension, 2M1, M2 upon M1 plus M2, 3 into 6 upon 3 plus 6, 3, 3 is a 9, 3, 2 is a 4, 4G, so FSP कितना हो गया, 2T, 2 into 4G, कितना, 8G, अब actual में, जो spring balance की reading होगी, वो actual में 80 newton होगी, पर यह क्या कह रहे हैं, कि आपको reading किसमें बतानी है, kg में बतानी है, तो बेटा, इसकी kg में क्या reading हो जाएगी, बच्चा, प्यारा सा, इसकी kg में क्या reading हो जाएगी, kg, बेटा, 8G का मतलब, 8 kg into G, है न, तो reading कितनी हो जाएगी, 8 kg, है न, 80 newton मतलब कितना kg, 8 kg, यह प्रॉक समझ में आ गया, clear है, तो यहां से आपको बदा चला, spring balance क्या measure करता है, देखो weight measure करता है, अगर नहीं दिया होता, ये, अगर ये नहीं लिखा होता, कि reading of spring balance in kg, तो हम answer 80 newton लिखके आते हैं, ठीक है, आगे बढ़े, ये हैं समझ में आए, बहुर बढ़े, चालो, आगे, क्या है, find the magnitude of acceleration of block A and B just after the string is cut, आगे काटने, पीठने आले सबस्वाज, कह रहे हैं क्या, आपको acceleration of A and B बताना है, find the magnitude, सिफ value बतानी है, एकलिए अचलेशन का, find the magnitude of acceleration of block A and B, just after the string is cut, क्या करेंगे हम, इस वहाँ को चाट देंगे हैं, तो बड़ी सी कैची रहेंगे, और इसको हम काट देंगे, जैसे ही काटेंगे, A और B नीचे गिरेंगे, यहां तक हमको लगता है, तो दोनों का acceleration बताना है, इसको करने का तरीका है, दो step तरीका है, पहला step है इसको करने के तरीके में, दो step process ह तो step 1 what you have to do, step 1, find all forces under equilibrium, find all forces under equilibrium, बहले सारी forces भी कालो equilibrium में, second step, step 2, cut string and tension in string is 0, जैसे ही string cut करोगे, tension in string is 0, similarly, अगर spring cut करोगे, तो force, जो spring की force है, वो 0 हो जाएगी, clear, clear, clear है, अगर आप spring को cut करोगे, तो spring force 0 हो जाई, cut string, cut string, जो भी कटा, काट दो, then tension या FSP becomes 0, बस, यही 2 step है, पहली step में क्या करना है, इसका तरीका यही है, पहली step में क्या है, find all forces under equilibrium, इन दोनों masses पे, सारी forces निकालो, कब निकालनी है बेटा सारी forces, किस condition में निकालनी है, second step क्या बोलता है, दो step का process है, पहला step, find all forces, step 2 में क्या करो, पहले सारी forces निकाल के बाइच जाओ रहा है, पिर क्या करो step 2 में, अगर string काटी है, तो string में tension 0, और अगर spring काटी है, तो spring force 0, ठीक है, अवो इ forces, अंडल, एक लिए बेटा, बेटा, इस पर force कितनी लगेगी नीचे की तराफ, mg, धियान से देखना, सिखा के जाओंगा मैं, cutting of string, धियान से देखो, पहला step, सारी forces निकालो, एक लिए बेटा, नीचे की तरफ force, mg लगी, उपर की तरफ बेटा, इसमें spring force लगेगी, spring force को म बेटा, नीचे किती force लगेगी, 2 mg, इसका weight, 2 mg, इसका weight, और spring force कैसे लगेगी, tension की तरा, away from the point, F, लेको अपना ये tension अप कर दो तुं, जी बनका, spring force कैसे लगानी है, tension की तरा, पहले ही बता दिया, जो सिखाते जारा है, उस सिखते चलो, तो यहाँ spring force लगी, यहाँ नीचे किती, F, और क्या लगेगी, 2 mg बेटा, नीचे की तरा, 2 mg क्या लगेगी, 2 mg, लेको पहला step क्या, find all forces under equilibrium, तो इस पे नीचे mg लगी, उपर spring force, इस पे नीचे 2 mg, नीचे spring force, और इस पे एक force लगेगी, tension की, yes, एक force लगेगी, tension की, क्या बोला है, find all forces under equilibrium, चलो, सारी forces निकालते ह है, F कितने बराबर होगी, अगर B का equilibrium देखें हैं, अगर B का equilibrium देखें हैं, अगर B का equilibrium देखें तो F कितना होगा, mg के बराबर होगा, mg के, अभी हम क्या कर रहे है, step 1 कर रहे है, step 1, step 1 में हम से क्या कहा है, एक हम से क्या बोला है, सवाल क्या पूछा है, सवाल ये है, कि magnitude of acceleration of ए और बी जिस्ट आफट इसका जैसी को काटेंगे ए असलेशन प्रेंगे तो ए और बी का क्या आपका यह सवाल को सबस्क्राइब क्या पहला है सारी प्रेव निगे लिजी विचा ऐस पर इसे इसे गरिए यह अपर हो गया थिक है प्लेव टेख नीचे टुम्यूंजी नीचे फॉपर टू टी कि अधुण देखा घुछ आए इचे यृथ नीचे एयनगी फिर टुम का इकली विडियम देखे। 2m की बाफ करें, नीचे 2mg, नीचे f उपर t, so t is equal to f plus 2mg, मेटा f की value कित्ती है, mg यहाँ पुट कर दो, so t is equal to f की जगे mg plus 2mg, कितना हुआ, 3mg, यह हो गया tension, सारी forces निकल लाई, बहुत बढ़िया, अब जो काटा है, वो काट दो, क्या काटा है, string, जो चीज काटा है, उसक string काटी है, string काटी है, तो क्या होगा, tension force 0 हो जाएगा, तो tension खतम हो गया, अब देखो, mass इसको, 2m को देखो जगा, 2m पर उपर लगने वाली tension खतम, नीचे force लग रही है, 2mg, और नीचे force लग रही है, f, नीचे force लग रही है, 2mg, और नीचे force लग रही है, बहुत ही simple है, तो हमने इसके उपर force निकाली और उसके उपर भी Mg और F, F और 2Mg और Tension T, बहुत सिंपल, तिर हमने कहा कि यह equilibrium में है, find all forces under equilibrium, so F किसके equal? Mg के, फिर यह भी equilibrium में है, तो T किसके equal? F plus 2Mg के, F कितना है? Mg, put कर दिया 3Mg आगया, अब string काटी है, तो Tension 0 हो गया, तो 2M के किती force लग रही है, नीचे 2Mg और नीचे F लग रही है, F कितनी है? Mg के बराबर, तो 2M पे बेटा, net force किती हो गई? 2M पे net force किती हो गई? 2Mg, और F कितना है? Mg, तो net force किती हो गई? 3Mg, तो force है 3Mg, mass है 2M, कितना हो जाएगा बेटा, force upon mass, F नहीं लिपते हैं, क्योंकि F तो यहां पे एक सिंबल यह रखा है, नहीं समझे, यहां से आपने काट दिया, tension खतम, by string कट गई, string जैसी कटेगी, slack कर जाएगी, tension खतम हो गया, tension जैसी खतम हुआ, 2m पे एक force F, 2mg, F कितना है, mg, mg प्रस 2mg, 3mg, तो force यह, mass यह, acceleration क्या हो जाएगा, force upon mass, M, M cancel कितना हो गया, 3 बटे 2g, किधर, नीचे की तरफ, 3 बटे 2g, नीचे की तरफ, M की बात करें बेटा, M पे नीचे क्या लग रहा था, mg, उपर क्या लग रहा है, F, क्या F भी 0 हो जाएगा, क्या F भी 0 हो जाएगा, या F भी 0 होग जीरो, यानि इसका acceleration, 0, तो M का acceleration, 0, और 2 M का acceleration, 3g by 2, इसका 0, इसका 3g by 2, यानि B का 0, A का 3g by 2, ये A block है न, और ये B block, A का 3g by 2, और B का 0, A का 3g by 2, और B का 0, कि 3g by 2, 0, मतलब सरी अचलरेटी नीचे क्या, सरी अंटर ग्राइटी गिरा ही नहीं, हाँ नहीं गिरा, आपने इसका धियां दो, just after, ऐसा नहीं बोला, after spring gets cut, spring gets cut, बोला, just after, तुर्रंत, जैसे ही कार्टा, यहाँ spring force बनी थी, वो M G को समाली होगी है, M G को पहले भी spring force समाली होगी है, M G को पहले भी spring force समाली होगी है, इसको कार्टने से, इसका सल्टू लग भिकल गया, ये नीची कि न बनाएंगे, net force upon, net mass, acceleration क्या होता है, net force upon, net mass, net force के 30, net mass, clear, next जवाल, confused ना होना, साथियों, हमें से करना है, find the magnitude, find the magnitude of acceleration of block A and B, just after the string is cut, देखो, language, language देखेंगे, just after, the string is cut, step number one, क्या है, equilibrium में आके सारी forces find करो, step one लगाते है, step one में क्या करेंगे, सारी forces find करेंगे, equilibrium में सारी forces है find all forces under equilibrium, step one यही है, find all forces under equilibrium, तो equilibrium लाते हैं, सारी forces निकलते हैं, चलो भाई, स्टार्ट करें, इस पे नीचे कित्नी force लगेगी, mg, उपर tension T, यहाँ पे भी tension T, यहाँ पे mg, उपर spring force, उसको F बोल दिया मैंने, FSP की जगे F चलेगा, नीचे वाले पे mg, उपर tension T, इस पे नीचे tension T, आर इसका weight mg उपर, spring force, चलो, B वाले का equilibrium check करते हैं, B वाले का equilibrium check करें, B वाले पे, नीचे mg है, उपर T है, यहाँ टी कितना हो गया, 2 mg, कहानी, clear, step two अगर इस string कटी है तो tension zero, spring कटी है तो spring four zero, क्या कटा है? इस string is cut, is string cut हुई है, tension zero हो गया, चलो different masses को देखते है, mass a को देखते है mass a किसल एक्तना है, m, नीचे tension zero हो गई, नीचे mg उप़र f चिक, आओ, इसका acceleration निकालना है, F कितना है बेटा, F कितना है, 2MG है, F कितना है, 2MG है, तो forces की बात करें, उपर, 2MG, नीचे, MG, net force किदर हो गई, उपर की तरफ, MG, yes or no, net force, उपर की तरफ, किती, MG, acceleration बेटा, force upon mass, M और M cancel, G, किस तरफ, उपर की तरफ, B की बात करें, बेटा, B का mass M है, नीचे की तरफ, MG लग रहा है, उपर की तरफ, T लग रहा है, T क्या हो चुका है, 0, तो बेटा, B कितने लगेगा, नीचे की तरफ, A acceleration से, acceleration is equal to force upon mass, कितना आया, G, किधर, नीचे, magnitude दोनों का GG है, अब यहाँ पर exact acceleration बूस्ता, which is vector, तो इसका acceleration बेटा क्या आ रहा था, plus G, उपर को, और इसका acceleration क्या आ रहा है, minus G, क्योंकि यह नीचे को, तो दोनों का acceleration magnitude वाइस तो क्या answer होगा, G, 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 clear हुआ, अगला-गला कुछ से करोगे, पक्का, पहले क्लिवरियम पोजीशन, इस्टिंक टेंशन जीओ, इस्टिंक सही हो, pause करके, इसको खुद से करना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, आई, हो गया, हो गया, चलो, step 1, क्या करेंगे, find all forces under equilibrium, find all forces under equilibrium, चलो, forces निकालते हैं, सिपाईयों, चलो, forces निकालते हैं, B पे बेटा नीचे की तरफ, M, जी, उपर की तरफ, tension T, यहाँ पे भी, tension T, A पे नीचे, 3M, जी, उपर की तरफ, spring force F, बोलो सही है, डाइग्राम प्राथा कुछल मुछल सा बना है, और क्या करेंगे, इनोंने जग लिए बात करें, B की बात करें, बेटा, नीचे M, G, उपर tension T, तो T किसके बराबर? M, G के, एक लिए बिलियम पर आए हैं, यह क्योंकि, नीचे M, G, उपर T, तो T किसके बराबर? M, G, एक ही बात करें, A पे उपर F है, नीचे T और 3M, तो F किसके बराबर? T प्लस 3M, लिख कॉरेक्ट नेक्स स्टेप में क्या है क्या काटा है इस्ट्रिंग इस्ट आफ्ट पूछा होगा फाइंद इस बार भी मैंनिटूड निकालना है अगर बेटा लिखते देदे फाइंद इसलेशन आफ ब्लोक एंडी कब प्लस माइनस भी दूगना जो पर जा रहा है एसलेशन नीचे का नेगेटिव अभी तो है मैंनिटूड ऑफ एंडी इमिजीटली आफ्टर इस ट्रिंग कट होने के बाद तो बहुते ही स्टेप टू पर आगे हम स्टेप टू क्या कटी है स्ट्रिंग स्ट्रिंग कटी है तो इस ट्रिंग में लगने वाली फोर्स टेंशन जो है च्छांग कि यह सब्धात का जो बात करें जीचे की तरफ कांची तरफ 3M जी बची यह को भी तो लगी तर बलो सही है इसपे कांची फोर्स लगी नीचे ट्रिंग लगता ही रहेगा च्छा एफ की आई है 4M जी यहाँ पर लगा सकते हो तो 3M पर नीचे लगी 3M जी और उ force कित्ती है mg, mass कितना है 3m, mm cancel, g by 3, किदर उपर हो, तो positive g by 3 होना चाहिए, इसका acceleration, बात कर लें बेटा, b की, b का mass कितना है, m है, force कित्ती है नीचे, mg है, और tension कितना है, 0, b की बात करें, तो b पे tension क्या है, 0 है कि नहीं, इस्ट्रिंग कर गए tension, 0 है, तो बेटा, नीचे की तरह accelerate करिया सीधा, g हो गया इसका acceleration, mg देखी रहे हो, force है, mg बटे m, और क्यासा होना चाहिए, minus g होना चाहिए, तो a का g by 3 और b का g, g by 3, g by 3, g by 3, g, और अगर exact पूछो तो क्या होना चाहिए, पेटा, exactly इसका क्या होना चाहिए, इसका plus g by 3, और इसका minus g, clear है अभी है, spring कटेग इसके, spring में tension गी तरह, खेल असान, आगे बटे हैं, आगे बटे हैं, combination of spring, पहला है series, series combination क्या होता है, इस दो spring आपस में जुड़ी है, combination of spring, दो spring आपस में जुड़ी है, अगर दोनों spring का, एक एक छोर आपस में बंधा हो, तो हम लोग क्या बोलते है, किसमें है, series में, एक को पकड़ेगी, और दूसरी पहली spring को पकड़ेगी, एक spring मास को पकड़ेगी, दूसरी spring पहले को, तो वेटाइस को बहुते है, series combination, k equivalent कैसे हाता है, इसमें, 1 by k is equal to 1 by k1 plus 1 by k2, प्लस 1 by k2, यहां से में k की value क्या हो जाएगी, क्या होती है, k1 k2 upon k1 plus k2, प्लेल में equivalent resistance कहीं क से पहचानोंगे, दोनों spring का एक छोर मास से बंदा होगा, parallel में, series में एक मास से लटकी होगी, दूसरी पहले से लटकी होगी, और parallel में दोनों की दोनों मास से बंदे होगी, जैसी यह देखो, दोनों की दोनों मास से बंदे है, यह तो यह देखो, दोनों की दोनों मास से ब सब्सक्राइब करना पर नकला सब्सक्राइब करना गया इसे निगे निगेश्ट पार्ट सब्सक्राइब में जितने बाtr Xiaomi में गरता है के सिरीज में कितना होता है 1 वो inversely proportional to length of spring होता है, k is inversely proportional to length of spring, k is inversely proportional to length of spring, जरा बात समझते हैं, करके दिखाते हैं, आपको समझ में आएगा, मालो ये एक spring है, इसका spring constant k है, मालो इस spring को मैं दो पार्ट में काट दूँ, इसको मैं दो पार्ट में काट दूँ, दो पार्ट में काट दूँ, दो पार्ट में तो पेटा आपने क्या किया इसको आदा कर दिया आधा-द्ध में एक डाऊ-द्री यानि इसकी लेंग कितनी हो गई ऊप्लस-वन यानि प्लस नुठ तो ही दो जिस तरह समझा रहा हैती हो कि तो ही मज़ाएगा सीधा मैं तो बाती नीं बताना चाहिए वह ठार हो यायद Corps रिखियो क्या रख्खा हमने 1-1 के रिखियो में क्कटा ठीक है बराबर से 1-1 satisfonầ Bod injured मीं काटा ठीकक तो इसकी लेंझती हो जाएगा 1 प्लस 1 यानी हाफ वन बाइव 1 पलासे हैं यह कितना मज़ें यह रिखें यह कितना हो 1 upon 1 plus 1 into L, ऐसा लिखलो चलो, इसके लेंग किती हुई, 1 upon 1 plus 1 into 2 into L, लेंथ आधी-ाधी हो गई, तो क्या हो जाएगा, double-double, ये हो गया, 2K, ये हो गया, 2K, Master ये तो ऐसे ही समझ में आ रहा था, लेंथ आधी करेंगे, तो spring constant double, में तो से मांस्टर है तो किसे को तीं और मने में कॉंस्टति इसको क्या थिंशा1 इसकुन है कद लेंग면 रिस्ट्ट्ट मैं कि यह कितना हो गया ववन अपन माझन फ्रीच हो गया एक वन अपॉण वन प्रस प्लies फाउन ट्रीद ये वन अपन्परम न्साइब जोल वान धोकी मधान कि तमुर्ण siitä कि रही हो गाओ सब्सक्राइब करें लोग समझ गया अंसर क्या आएगा अगर इसको एंपार्ट में सब्सक्राइब वन इस्टू वन इस्टू वन इस्टू वन डाश डाश हो जाएगा है यह ठीक है कि इतना हो गया आप उन वन प्लस प्लस फंप्लस वन इतनी लेंद्ध होगी इसकी इसकी लेंद्ध होगी इसकी लेंद्ध होगी है तरीक हो जाएगा लेंद्ध कितने टायम है बंग बिए लगाया यह लेंद्ध कितने कम होगई और यह टेत्व को बढ़ जाएगा टेंगे ऐनके अनक एनक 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 एफे देट प्रिगोंसिट सवाल दिखतेंगे इंट अ कि हगए तोभा चलो सवाल तेखते हैं तो बढ़ आसान लग रहा 2017, क्या पूचा सवाई, spring of force constant k is cut into lens of ratio 1 is to 2 is to 3, they are connected in series, the new force constant is k dash and then they are connected in parallel, and force constant k double dash, तो क्या निकलना है, k dash is to k double dash का ratio, कर पाएंगे, असांजर वाल है concept ने से, spring of force constant k is cut into lens of ratio 1 is to 2 is to 3, तो ये है spring, माल लेते हैं की length L है, spring constant k, spring of force constant k, अब length L माल नी, is cut into lens of ratio 1 is to 2 is to 3, तो 1 is to 2 is to 3, तो length का ratio क्या बनाया हमने, 1 is to 2 is to 3, 1 is to 2 is to 3, तो बेटा, ये पाट कितना length हो गया, 1 upon 1 plus 2 3 plus 3 6, 6 into L, ये पाट कितना हो गया, 2 upon 1 plus 2 3 6, ये पाट कितना हो गया, 3 upon, नहीं समझे रहें, अब length का ratio निकाल रहें, total length कितनी है, L, हमने माने, कहीं दिया नहीं, spring of force constant k, is cut into lens of ratio 1 is to 2 is to 3, हमने का मान लेते, spring constant k है, और length L है, कैसे cut हुआ है, 1 is to 2 is to 3, किसका ratio है, ये length का ratio है, 1 is to 2 is to 3, तो बेटा, ये पाट कितना हो गया, ये व्ला पाट कितना हो गया, ये व्ला पाट कितना हो गया, तीन पार्ट की लेंद क्या हो गई, L by 6, L by 3, L by 2, इसके लेंद कित्थी हो गई? L by 6, दूसरा वाला 2, 3, 6, L by 3, और इसकी लेंद 3, 2, 6, L by 2, अब देखू, अब देखू, जब लेंद L है तो इस्प्रिंग कॉंस्टैंट के है, लेंद कितने गुणा कम हुई? 6 गुणा, इ लेंन्ट l a spring constant k, length कितने कुना कम होई, 3-3, spring constant 3ग गुना बढ़ गया, length कितने कुना कम होई, 2-2, spring constant 2गुना बढ़ गया, बहुँ यह कहानी समझ में ऊँ नहीं, तो 3 spring spring constant बिल गया है, अब इसका series और k equivalent कालना है, वो आप कर लोगे, वो टफ लेंग था, क्लियर हुई बात क्या बताया मैंने है कि ये मेरे पास spring है, मैंने कहा इस spring का constant k और length l माना, ये spring 3 पार्ट में काटी, 1 is to 2 is to 3 में, length के किस ratio में काटी, 1 is to 2 is to 3 में, तो मैटआ ये कित्ती length हो जाएगी, ये किटनी लेंथ हो जाएगी 1 upon 1 plus 2, 3, 3 or 3, 6 into L गुलाई 1 upon 1 plus 2, 3, 3 or 3, 6 into L ये कितना हो जाएगा 2 upon 2 plus 1 3, 3 а in 2 L ये कितना हो जाएगा 3 upon 3 plus 2, 5, 1, 6, सेनले आएगा L लेंथ हो गई L by 6, ये किटी हो गई L by 3, ये किटी हो गई L by 2, तो बैटा जब L Spreen K therap के है तो L by 6 का spring constant क्या होगा, L by 6 का spring constant 6 की होगा, length 6 गुना कम होई, spring constant 6 गुना बढ़ गया, length 3 गुना कम होई, spring constant 3 गुना बढ़ गया, length 2 गुना कम होई, तो यह 3 spring का spring constant है, अब आपको series और पहलेल, combination का k निकालना है, they are connected in series, new force constant is k dash, तो पहले series की बात की, series में बेटा, इनका equality k dash आजा है, so 1 by k, 1 by k1, 1 by k2, 1 by k3, so यह कितना है, 1 up 1, k dash is equals to 1 by 6 k plus 1 by 3 k plus 1 by 2 k, अगर आपने resistance का parallel combination solve किया, तो इस आंसर आपको आना चाहिए, 6 और 3 parallel में होते हैं तो आंसर आता है, 2 और 2 और 2 parallel का आंसर हो जाएगा 1, देखो, spring series में is like resistance in parallel, यह बढ़ फेमस combination resistance parallel का, 6, 3 का 2 आ तो क्या आया, k dash की value कितनी आगे, k के बराबर, फिर parallel बोला है, parallel में बोला है k double dash, parallel में क्या हो जाएगा, k1 plus k2 plus k3, so k double dash कितना हो जाएगा, 6 plus 392, 11, 11 k, खत्म, so k dash is equals to k double dash का ratio चाहिए, यह तो मांगा है, k dash is to k double dash, क्या हो जाएगा, k is to 11 k, यहानी 1 is to 11, answer, clear हो गया, spring की कह अब spring कहा आएगा, SHM में फिर से आएगा, ठीक है, अभी spring में इतनी ही जीन में पढ़नी थी, चलो, अब हम लोग आगए, आज next topic पे, pseudo force, spring force हो गई, pseudo force, pseudo force, एक special force होती है, हर motion में नहीं लगा सकते हो, इसको तभी लगाना, जब आप accelerated frame में चढ़कर, जब चुहा बनकर, accelerated frame में बैठ जाते हैं, तब pseudo force लगती है, तो accelerated frame को हम लोग कहते है, non-inertial frame, तो दो तरह के frame होते है, inertial और non-inertial, inertial frame कौन से होते है, जिनका acceleration 0 हो, यानि इन खुद, खुद इस frame का acceleration है, वो 0 होगा, इधर ये rest पे होगे, या moving with constant velocity पे होगे, या तो ये rest पे होगे, rest पे हुए तो भी acceleration जी हो, या moving with constant velocity हो, तो भी acceleration जी हो, यानि कोई frame, constant velocity से चल रहा है, तब भी वो inertial है, inertial frame वो होते हैं, जहां पर newtons के laws valid होते हैं, newtons laws are valid for observer in inertial frame, अगर हम अगर हम inertial frame के अंदर हैं, तो हम newtons के law बड़े प्यार से लगा सकते हैं, ठीक, तो अगर हम कहां है, inertial frame के velocity, next, non inertial frame, जिनका acceleration 0 ना हो, जिनके पास कुछ acceleration हो, यानि कैसे frame होंगे, accelerated frame होंगे, इसके frame का ही कुछ acceleration होगा, जिस bus में आप बैठे हो, bus accelerate कर रही है, आप observer हो bus के अंदर, और bus क्या है, frame जो की accelerate कर रहा है, आप accelerated frame के अंदर हो, कैसा frame have some acceleration, newtons are not valid for observers in non inertial frame, यह नहीं कह रहा क कि non inertial frame में newtons law नहीं रखते है, यह नहीं कह रहा कि bus के अंदर newtons law valid है, पर उस observer के लिए valid नहीं है, जो bus के अंदर में इठा है, यह fast समझ गे तो concept समझ गे तो, यह आज conceptual चीज़ है थी, spring के अंदर concepts, यह तो अपने आप जानते conceptual topic के सिरूफ हो, अगर एक bus accelerate कर रही है, त नहीं होते है, non inertial frame में जब observer होता है, उस observer के लिए newtons law valid नहीं होते है, newtons law are not valid for observer in non inertial frame, एक bus, जो की accelerate कर रही है, non inertial frame, पर अगर मैं बाहर से, उस bus के अंदर की चीज़े देख रहा हूं, तो newtons के law मेरे लिए must valid है, पर अगर आप उस bus के अंदर बैटके, bus की कहानी समझ नहीं होते हैं, तो क्या करेंगे, तब pseudo force लगाते है, apply only when observer is in non inertial, या accelerated frame, आप बाहर से बाइटके किसी frame का नजारा देख रहे हो, अब frame में pseudo force नहीं लगा सकते है, pseudo force सिर्फ तब लगेगी, apply only when observer is in non inertial, या accelerated frame, या अपनको खुद पहले चूहा बनकर उस frame में बैठना पड़ेगा, कब pseudo force लगेगा, accelerated frame में चूहा बनकर बैठ जा, accelerated frame में चूहा बनकर बैठ जा, and object पे minus ma लगा दे, फिर newton's law लगा, फिर newton's law लगा, कोई attention नहीं है, यानि non on inertial frame हो, हम inertial frame में convert कर सकते हैं, एक तरीका है, मान लो कि bus चल रही है acceleration से, आज थोड़ा सा है, अब क्या किया जाए, तो conceptualism में बागी सकते है, bus चल रही है acceleration से, और आप bus के अंदर हो, और आप कहलो मुझे newton's law लगाना है, मैंने का नहीं लगा सकते, bus कैसा frame है, accelerated frame, इसके अ object पे लगा दो, object के पीछे force लगेगी MA, इसी को pseudo force कहते है, pseudo मतलब नकली, हैना जाली force, pseudo मतलब धोखे वाली force, AFL में exist नहीं करती है, तो कहानी क्या है, मान लो ये trolley है, ठीक है, और ये trolley से कोई न बोली, तो trolley है, मान लो इस trolley पे ये box रखा है, इसके उपर आपको newton's law सक दिया, जिसका मास M है, और इस box पे आप क्या लगाना चाहते हो, newton's law लगाना चाहते हो, इस पे आप newton's law लगाना चाहते हो, और trolley आगे भाग रही है, acceleration, एसे, आप क्या करो, पहले तो आप चुहा बनके इस frame में आ जाओ, ये accelerated frame है, तो आप चुहा बनके frame में बाइड ये ट्लोली है, ये आगे जा रहे ही, acceleration, एसे, और इस पे ये mass M रखा है, और इसी पे observer है नेरा, observer कौन से frame में है, accelerated frame में है, तो accelerated frame को observer क्या करेगा, कि ये जो acceleration है, इसको पलट कर M पे चिपका दो, पीछे की तरफ, तो किती force लगा लगी, M, इसे को क्या मोलते है, pseudo force, इसके बाद इस object क्या लगाओ, newton's law लगाओ, अब कोई दिख करते हैं, अब newton's law वापस से इस object पे valid हो तो non-inertial frame में, जब observer वैठा हो, तब newton's law लगा सकते हैं, अगर, अगर हम frame के acceleration को पलट कर object पे लगा दें, और पीछे की तरफ एक pseudo force लगा दें, M, पीछे मतलब, object इदर जा रहा है, इदर लगाएंगे, इदर जा रहा है, तो इदर, यानि non-inertial frame को inertial में convert करने का तरीका है, क्या, pseudo force, non-inertial frame को inertial frame में convert करने का तरीका है, pseudo force, कब लगाएंगे pseudo ध्यान दो, apply only when observer is in non-inertial frame, जब observer खुद accelerated frame में हो, चुहा बनके accelerated frame में बैठ जाओ, जो frame का acceleration में पलट कर object पे लगा दो, M, पीछे, अब लगाओ, अब लगाओ, सवाल करते हैं, question, above of mass M is suspended from ceiling of a train, moving with an acceleration, a as shown in figure, find the angle theta in equilibrium position, हमें ये angle theta निकालना है, find the angle theta in equilibrium position, ऐसा होगा न, सोच के देखो, इसके अंदर एक bob लटकाओ, और इसको तेजी से accelerate करो, क्या होगा, अब पीछा जाएगा कि नहीं, imagine कर देखो, feel भी हो रहा होगा, अगर हम इस trolley के अंदर, इस train के अंदर, एक bob ऐसे आगे ले जाए, सुर, तो bob पीछे भाग जाएगा, तो वही हुआ, हमसे क्या कह रहा है, find the angle theta, किस condition में, equilibrium में, find the angle theta in equilibrium position, equilibrium में, चलो, सबसे पहला काम, चूहा बनके फ्रेम के अंदर बैठ जाओ, सबसे पहला काम, क्या करो, चूहा बनकर, फ्रेम में बैठ जाओ, बैठ जाओ, चूहा बनकर फ्रेम में बैठ जाओ, बैठ गए master जी, चूहा बनकर फ्रेम में बैठ गए, अब तुम कौन से frame में हो बेटा जी, तुम observer हो, तुम कौन से frame में हो, accelerated frame में हो, frame का acceleration A है, इस पे सबसे पहले पीछे क्या लगेगी, pseudo force, bob of mass M, bob का mass कितना है, M है, त इस पर सबसे पहले क्या लगेगी, पीछे की तरफ pseudo force लगेगी, ठीक है, bob का mass कितना है, M, सबसे पहले पीछे की तरफ pseudo force, तो acceleration A आगे है, तो पीछे की तरफ pseudo force, कितनी लगेगी, M into A, acceleration A आगे, जैसे ही observer कहां पहुचा, observer कहां पहुचा, चूहा बनके कहां बैठ गये आप, accelerated frame के अंदर, वैसे ही आपको frame का acceleration पलट कर, bob पे चिपकाना होगा, पीछे pseudo force M, पीछे pseudo force M, clear, पीछे pseudo force M, चलो, अब हमें क्या देखना है, fine angle theta and equilibrium, अब लगाओ Newton's law, problem solved, now solve your question, now I'm going, now it's done, अब कुछ नहीं करना, अब Newton's law लगा, अब सवाल solve करो, ये करते ही, ये कोई अब accelerated या no initial frame नहीं रहा, observer अंदर बैठा या, acceleration पलट के इसे लगा दिए, अब खेल खतम है, अब बताओ बेटा, इसका क्या लाना है, find theta in equilibrium position, theta निकालना है, चलो, इस बॉप पे लगने वाली सारी forces देखते हैं, एक force नीचे लगेगी, इसका weight, mg, एक pseudo force लग गई पीछे की तरफ, ma, और एक लगेगी tension force, सही बात है, एक लगेगी tension force, तीन force है बेटा, तीन forces के presence में ये किसमें है, एकलिबिरियम में है, तीन forces के presence में ये किसमें है, एकलिबिरियम में है, चलो, तीन forces अट कर रहीं, पीछे pseudo, नीचे weight, और ऐसे side में tension का force, ठीक है, मेटा ये angle theta, तो ये angle theta होगा, ये angle theta, तो ये angle theta, टी का उपर की तरफ component कितना आया, टी, cos theta, बोले सही है, ये angle theta, ये angle theta, टी का इधर component, टी cos theta, और टी का इधर component कितना आएगा, टी sin theta, अब चूंकि ये mass equilibrium में है, तो इसके उपर force, x और y दोनों में 0 होगी, बोलो यहां तक समझ में आया, मैंने क्या बोला, इसके उपर force, एक पीछे pseudo, नीचे mg, और इधर tension t, ये angle theta, इधर t cos theta, टी sin theta, अगर ये equilibrium पे है, तो इसमें y में भी 4, 0 होगी, x में भी, तो y में उपर t cos theta, नीचे mg, x में इधर t sin theta, इधर ma, तो x की बात करें, x में इधर t sin theta, और उस तरफ ma, ये दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, cancel करेंगे, तभी तो किस में आएगा, equilibrium में आएगा, उपर क्या है, t cos theta, नीचे क्या है, mg, so t cos theta किसके बराबर आजाएगा, mg के बराबर आजाएगा, अब देखो आपको क्या निकालना है, theta निकालना है, कैसे आएगा, t हटाना होगा, तो इसमें से इसको divide कर दो, first divide by second, इसमें से इसको divide करो, t से t cancel, sin theta by cos theta, कितना हो गया, tan theta is equals to, m से m cancel, a by g, tan theta is equals to a by g, याद रखेंगे इस expression को, tan theta is equals to a by g, theta is equals to tan inverse a by g, theta is equals to tan inverse a by g, theta is equals to tan inverse a by g, clear, clear tan inverse a बाई जी, bob यू लटका था, जैसे ही आगे भागी, zoom, कितने acceleration से, a acceleration से, चुहा अंदर आके बैट गया, आप चुहा बन के अंदर बैटे, जैसी a से आगे गया, आपने bob पे पीछे क्या लगाया, में, में से पीछे भागाया, इधर टेंशन टी, इधर एमजी, टी का टी को सिटा, टी साइन थीटा, फाइन थीटा इन, एकलिविरियम पोजिशन, इसका क्या आचुका है, एकलिविरियम, पीछे जाके ये, एकलिविरियम में रुख गया है, क्लियर है, भाई, आप अंदर बैटके देखोगे, आपको क्या जिखेगा, बॉब एक जगे पीछे जाके, ऐसे तैरता हुआ, रुख जाएगा, क्या होगा, ये जैसी आगे बढ़ेगी गाड़ी, बॉब ऐसे पीछे जाएगा और एक जगे जाके इसे तंगा रहेगा, आप इसे देखोगे, हवा में इसे तंगा हुआ है, आपको लगए ये कह हो रहा है, तो आप अची दिमाग लाँ आचेओ, कि गाड़ी आगे अची जाएगा, आपको लगता है अपने को, पर Newton's law से सोचेओ, इस पर फोर्स कौन लगा रहा है, Newton's law वैलिडी नहीं है रोस प्रेम के अंदर, बात समझे, अपन लेते हैं इस चीज़ को बढ़ा चिले, कि अपन कार के अंदर बैठे हैं, कार तेजी चल लिए ही, सारी ची अपने आपको satisfy करने के लिए, कि भाया पीछे force है, तभी पीछे गया है, में, समझ में आई इवाथ, कब लगती है जब observer, accelerated frame में हो, चलो आगे बढ़ते हैं, question number 10, neat Odisha 2019, neat Odisha 2019, क्या सवाल है, A truck is stationary and has a bob suspended by a light string in frame attached to the truck, the truck suddenly moves to the right with an acceleration of a, the pendulum will tilt to the left and angle of inclination of the pendulum with the vertical is tan inverse g by a, चलो, यह क्या है, truck है, और क्या बता रहा है, A truck is stationary and has a bob suspended by a light string in a frame attached to the truck, यह, the truck suddenly moves to the right with an acceleration a, यह acceleration से किया, bob पीछे भाग आएगा, इधर, कितने angle पे, theta angle पे, क्यों पीछे आया, क्योंकि चूहा बन के आप अंदर बैठोगे जैसे ही, clear हुई बाद, पीछे की तरफ क्या लगेगी, pseudo force लगा लोगे, चूहा बन के इसी अंदर बैठोगे, इसके उपर आप पीछे की तरफ, pseudo force में लगा लोगे, theta angle से पीछे चला जाएगा, तो truck किदर move की, right में, तो bob किदर भागा, left में, यह सुनो, bob किदर भागा, left में, और angle with the vertical है, the pendulum will tilt with the vertical, तो vertical से कितना angle होता है, tan theta is equals to a by g, याद रखो, tan theta is equals to a by g, मैंने कहा था न, याद रखो, tan theta is a by g, इसको क्या कर लीजे, remember कर लीजेगा, ठीक है, इसको remember कर लीजेगा, clear है बात, तो tan theta is equals to a by g, theta is equals to tan inverse a by g, किदर लेफ्ट में, है, so to the left and the angle of inclination of the pendulum with the vertical is sin inverse, नहीं, to the left, ये तो सही है, to the left, tan inverse a by g, सही है, and the angle of inclination of the pendulum with the vertical is tan inverse a by g, याद थीटा is equals to tan inverse a by g, clear है, आगे बढ़ते हैं, next, 11, क्या है, all surfaces are smooth in falling figure, कोई friction नहीं अभी, क्योंकि friction का lecture कल आएगा, find a such that block remains stationary with respect to wedge, कह रहा है, ऐसा acceleration find करिये, कि ये block wedge के respect में rest पे रहे, भाई क्या होगा, आप इसको ऐसे ढखे लोगे, कई बार होता कि नहीं, copy पे ऐसे हम लोग तेवडी करके copy कोई समान रखते हैं, फिर इसे मार कर रखा, इसे आगे लेगा, थोड़ी दिर नहीं गिरता है, ऐसा होता है कि नहीं, ये, तो ये कौन रोकता है, इसको pseudo force बचा ले जाती है, कैसे बचा ले जाती है, देखते हैं, जैसे ही आप इसको accelerate करोगे, आपको क्या निकालना है, find a such that, you have to find a condition है, such that block remains stationary with respect to wedge, such that block remains stationary with respect to wedge, यानि block slip ना करे, आपको ऐसा acceleration निकालना है, कि block नीचे slip ना करे, अच्छा, आपने क्या किया, find a such that a block remains stationary with respect to the wedge, ये पूरा wedge किते acceleration से आगे जा रहा है, ये acceleration से, तो आप चूहा बनके इस frame के अंदर बैट जाओ, यहाँ बैट होगे, frame में ही हो, ठीक है, थोड़ आप कौन से frame में आगए है, observer किस्में आ गया, accelerated frame में, observer in accelerated frame, बैटो, observer जैसे ही accelerated frame में पहुचा, क्या लगाएगा, pseudo force, acceleration आगे है, इस पे pseudo force पीछे लगेगी, कित्ती, मM, acceleration आगे है, pseudo force पीछे लगेगी, कित्ती लगी, म, इस एंकी जरवत नी रहा है कि बोलो समझ में आजा है कि एसलेरेशन यह आगे है हम चूहा बनके इस पर आके बैड़ गए हमें एसलेरेशन यह ऐसा चाहिए कि ब्लॉक नीचे ना गिरे जी टैन थीटा होता है ठीक है फिर भी आओ देख लेते हैं तो M पे पीछे की तरफ लगेगा सुडो फोर्स कित्ती लगेगी M A और M किस वज़े से नीचे गिर रहा है M को नीचे गिरने से ही तो रोकना है M को नीचे गिरने से तो M किस वज़े से नीचे गिर रहा है ये भी बात करनी चाहिए M नीचे गिर रहा है M G साइन थीटा की वज़े से यही साली परेशानी है M G साइन थीटा ही M को राइट, M को नीचे कौन गिरा रहा है, M G sin Theta, और सूडो कि इदर लगी, इस तरफ, M को नीचे किरा रहा है, M G sin Theta, और इधर M A, और कोई force है, इसमें, देखो, इसमें जो forces है, यह होगी, नीचे की तरफ, M G लगेगी, पीछे, सूडो force लगेगी, और इधर नॉर्मल रियाक्शन लगेगा, यह सारी forces होँगी, अगर हम बात करें, इस खेल की, तो इस खेल में यह सारी forces होँगी, एक तो M G नीचे लगेगा, एक नॉर्मल रियाक्शन लगेगा, इन सब की जर्वत नहीं है, फिर भी बता रहा हूँ, एक नॉर्मल रियाक्शन लगेगा, एक M G U लगेगा, एक M A U लगेगा, ठीक, M G का यह कॉम्पोनेंट M G sin theta, और M G का यह कॉम्पोनेंट M G cos theta, yes, M A का यह angle theta है, यह angle theta हो जाएगा, M A का इधर कॉम्पोनेंट कितना जाएगा, M A cos theta, ठीक, तो हमें तो इसी से मतलब है, हमें तो ब्लॉक को slide होने से रोकना है, हमें normal reaction थोड़ी ना निकालना है, normal reaction कितना हो जाएगा, M G cos theta plus M A sin theta, पर हमें कहा normal reaction निकालना है, बात समझ में आ रही है, फिर से बना दू पूरा यह, ध्यान से देखना, चलो, ध्यान से देखो, A A A ध्यान से देखो, mass कितना है, M, A acceleration से आगे बढ़े, observer कौन से frame में है, accelerated frame में है, तो mass पे पीछे क्या लगेगी, pseudo force, कित्ती लगेगी, M into A, सही है, M into A, और नीचे क्या लगेगी इसके उपर, M into A, एक force नीचे यहाँ लगेगी, M G, देखो, मैं answer भले ही रटवा देता हूं तुमको, ठीक है, मैंने starting में यह answer रटवा दिया, A is equal to G tan theta, पर समझो, pseudo force लगी पीछे, M A, और नीचे की तरफ force लगी, M G, ठीक है, और एक लगा normal reaction, although इन सब की सवाल में जरुवत नहीं है, पर सीख लो, एक लगा normal reaction, देखो, अब M G का along the incline कितना आता है component, M G sin theta, और इस direction में M G का कितना आएगा, M G cos theta, M G के दो component, along the incline M G sin theta, perpendicular to incline M G cos theta, M A को देखो बेटा, यह angle theta है, यह angle भी theta होगा, yes or no, यह angle theta, theta, तो M A का इधर कितना component आया, M A का उपर कितना component आया, देखो, मैंने दूसरी बार समझाया, अभी clear हो गया होगा सबको, M A का इस तरफ कितना component आया, master इस तरफ आया, M A cos theta, है न, इस तरफ कितना आयेगा, M A cos theta, और M A का इधर कितना आयेगा, M A sin theta, although उसकी हमें जर्वत नहीं है, हमें इसकी जर्वत नहीं है, ठीक है, ना हमें इसकी जर्वत है, ना इसकी, हमें normal reaction निकालने को नहीं बोला है, हमसे बोला है, ऐसा acceleration निकालो, ऐसा find A, such that block remains stationary with respect to wedge, तो wedge के respect में नीचे ना गिरे, बस ऐसा acceleration चाहिए, चाहो तो निकाल सकते हो, M G का इधर component, M G sin theta, और M A का इधर component, M A sin theta, ठीक है, M G का M G cos theta हैगा, sorry, M G का along the incline, M G sin theta, और यहाँ पर M G cos theta, इधर कितना हो जाएगा, sorry, M G cos theta, M A का इधर M A cos theta, M A sin, तो अभी तो हमें इसको block को गिरने से रोकना है, तो अगर हम block को देखें, तो नीचे की तरफ force लग रही, M G sin theta, और उपर की तरफ force लग रही, M A cos theta, तो यह दोनों forces बराबर हो जाएगा, गिरने से रुख जाएगा, so M A cos theta is equals to M G sin theta, यहाँ से M, M cancel, A is equals to G sin theta by cos theta tan theta, तो A is equals to G tan theta, तो frame का कितना acceleration होना चाहिए, G tan theta, तब क्या होता है, इसके उपर जो block रखता होता है, वो नहीं गिरता, तो इस बात को भी आप remember कर लीजिएगा, ठीक है, कि wedge के उपर अगर एक block रखा है, तो wedge का कितना acceleration हो, G tan theta, तो block नीचे slide नहीं करेगा, next question, नीच नीच ने इसके सवाल पूछा था, तो हमने यहाँ include किया, तीन सवाल आचुके हैं नीच पे, same इसी concept पे, दो मैं क्लास में करा रहा हूँ, एक practice sheet के अंदर, तो आपको खुच से करना है, तो दो सवाल इस concept के लिए क्लास में देखो, सेम सवाल है तो, a block of mass M is placed on a smooth inclined wedge ABC of inclination theta as shown in figure, the wedge is given an acceleration A towards right, the relation between A and theta for block to remain stationary on the wedge is, क्या बोला है, the relation between A and theta for block to remain stationary on the wedge, block को क्या रहना है, stationary रहना है, तो बेटा बड़ा असान है, कितना हो जाएगा, A is equals to G tan theta, this is the relation between A and theta, A is equals to G tan theta, अगर wedge का acceleration G tan theta होगा, तो यह block slide नहीं करेगा, नीचे M G sin theta, उपर M A cos theta, दोने एक दूसरे को cancel कर देंगे, clear है, clear है, diagram भी याद होना चाहिए, इस पे कौनसी force नीचे की तरफ, M G, P, पीछे pseudo force, pseudo क्यों लगा रहा है, क्योंकि observer यहीं बैठा है, चूहा बनके, और इधर normal reaction, M G का इधर component, M G sin theta, और M G का इधर भी एक component आएगा, M G cos theta, यहां angle theta, तो यह angle theta, M A का इधर component, M A cos theta, और M A का इधर component, M A sin theta, clear, अब हमें balance करना है, तो इन दोनों को बराबर कर दिया, M M cancel, A cos theta is equals to G sin theta, clear है, A is equals to G tan theta, इन दोनों को बराबर कर दो, M M cancel, A cos theta is equals to G sin theta, clear है, यह पीछे किया हुआ है, एक सवाल इसका और है वो कहा मिलेगा आपको शीट के अंदर मिलेगा क्या पूछा है यह तो वही हलवा सवाल पूछ लिया अ मास M is placed on very smooth wedge resting on a surface without friction once the mass is released the acceleration to be given to the wedge so that M remains at rest is A where A is applied to the left चलो देखें क्या है अ मास M is placed on very smooth wedge इसको मास capital M बोला है अ मास M is placed on a very smooth wedge resting on a surface without friction friction action नहीं है यह जो wedge है यह जिस पे रखा है उस surface पे कोई friction नहीं है फिर क्या बोला है once the mass is released the acceleration to be given to the wedge wedge को क्या acceleration दें so that M remains at rest is so that M remains at rest is A where so that M remains at rest तो बेटा A कितना होना चाहिए G tan theta clear है so that M remains at rest तो M rest पे रहे इसके लिए isolation कितना होना चाहिए G tan theta A is applied to the left नहीं पीछे नहीं उधर लगाओ गे ना to the right A is applied to the right A is equals to G tan theta बाई left में लगाओगे तो गलत हो जाएगे ना अगर left में लगाओगे A is applied to the left अगर left में लगाओगे तो M इधर आ जाएगा तब तो खेल बिगड़ जाएगा ना फिर M अगा component नीचे M G के साथ M G को support करेगा ब्लॉक नीचे गिर जाएगा तब तो यह देखो चलो लाएं तीनों सवाल करा दिये मैंने seat में एक भी नहीं है CBC APMT 2004 seat में एक भी सवाल नहीं है अब देखें इसका A block of होगा होगा इसा होई नहीं सकता G tan theta में सवाल sheet में मिलेंगे प्रीवेश सेर के नहीं मिलेंगे तो दूसरे practice सवाल मिल जाएंगे Practice sheet नामी है क्या है A block of mass M is placed on a smooth wedge of inclination theta The whole system is accelerated horizontally So that block does not slip on the wedge The force exerted by the wedge on the block will be सवाल बदल दिया सवाल क्या पूछ लिया इस बार The force exerted by the wedge on the block will be सवाल change कर दिया है सवाल क्या है The force exerted by the wedge on the block और बनाते हैं पहले यह wedge है एक प्लेज और दिया होगा मैंने यह wedge है यह mass M है A block of mass M is placed on a smooth wedge of inclination theta Smooth wedge of inclination theta The whole system is accelerated horizontally So that block does not slip on the wedge तो पूरे system को हमने आगे की तरफ acceleration दी है और condition क्या है The whole system is accelerated horizontally So that block does not slip on the wedge इसका मतलब बेटा acceleration कितनी है G tan theta के बराबर यह कहां से निकला इस line से So that block does not slip on wedge So that block does not slip on wedge यह क्या बता रहा है यह क्या है G tan theta The whole system is accelerated horizontally So that the block does not slip on the wedge The force exerted by the wedge on the block यानि यह wedge block पे क्या force लगाता है कौन सी force लगाता है दो body आपस में कौन सी force लगाती है Contact force Contact force होती है बेटा Normal reaction और friction force भी contact होती है पर यहाँ ध्यान से देखो कैसा है Smooth wedge है तो यहाँ friction force नहीं होगी अगर आप से contact force पूछ रहा हो कि एक body दूसरी body पे कौन सी force लगा रही है तो दो body आपस में दो तरह की contact force लगाती है Normal और friction यहाँ friction है नहीं तो सिफ normal The force exerted by the wedge on the block The force exerted by the wedge on the block क्या पूछ रहा है Normal reaction The force exerted by the wedge on the block Normal reaction तो हमने इसलिए normal reaction सिखा दिया था आपको जैसे ही acceleration से चलेगा Observer को हम चूहा बना के इसमें बठा दे चलेगा Observer को चूहा बना के बठा दिया जाए यहाँ बठा दिया यहाँ बठा दिया यहाँ बठा दिया हो The force exerted by the wedge on the block चलो बेटा बहुत ही असान है Mg का इधर component Mg sinθ Mg का इधर component Mg cosθ M e की बात करें यह angle θ M e का इधर component बोलो यह angle θ M e का इधर component M e cosθ M e का इधर component M e sinθ तो बेटा normal reaction किसके बराबर होगा, ये block उपर नीचे तो जा नहीं रहा, तो normal reaction mg cos theta plus ma sin theta, ये block है, उपर n लग रहा है, इधर क्या लग रहा है, mg cos theta और ma sin theta, so normal reaction is equals to ma sin theta plus mg cos theta, ठीक है, अब हम पता a क्या है, a किसके बराबर है, g tan theta के बराबर है, क्योंकि ये condition दे रखी है, so mg tan theta into sin theta plus mg cos theta, ठीक है, so mg tan theta क्या हो जाएगा, sin theta by cos theta, तो ये हो जाएगा, sin square theta by cos theta plus mg cos theta, बोलो सही लिख रहा है, tan theta ही जाएगे sin theta by cos, sin sin square, यहाँ से देखो, क्या हुआ, mg common हो गया, lcm हो गा, cos theta, ये हो गया, sin square theta by cos theta plus cos theta, तो lcm हो जाएगा, cos theta, ये हो गया, sin square theta, और ये हो जाएगा, cos square theta, sin square theta plus cos square theta, identity 1, mg by cos theta, so normal reaction is mg by cos theta, एक तरीका और था सीधा, normal reaction under root ma square plus mg square भी कर सकते थे, कई लोग comment में लिखके जाएगे, mg by cos theta, दूसा तरीका था, simple, ये दोनों forces देखो, दूसा तरीका आप ऐसे निकाल सकते थे, दूसा तरीका ये था, normal reaction यू लग रहा है, mg यू लग रहा है, ma यू लग रहा है, तो ma और mg के resultant को normal reaction काट रहा होगा, तो MA और MG का resultant क्या होगा, under root MA का square प्लस MG का square, उसको कौन काट रहा है, normal reaction काट रहा है, तो सीधा सीधा ये भी एक तरीका है करने का, MA और MG का resultant क्या होगा, MA और MG का resultant होगा, under root MA का square प्लस MG का square, तो आपने इन दोनों का resultant निकाल दिया, अब आप MA और MG को हटा सकते हो सवाल से, अब आप MA और MG को हटा सकते हो, normal reaction सीधा इसके बराबर कर दो, वहां से भी answer आ जाएगा, this way you can also do, ये करना भी सही है, ठीक, clear हो गई इस सारी कहानी, कि जब wedge पे block है, और wedge को A acceleration से आगे चलाएं, such that block नीचे ना गिरे, तो A क्या होना चाहिए, G tan theta, और उसके उपर based सवाल करा दिये, next, apparent weight of person in lift, है ना, तो एक काम करो, ये lift कैसी है, accelerated है, और इसका mass कितना है, M, बेटा, weight क्या होता है, weight होता है, normal reaction, what is weight, weight is measured by normal reaction, तो अगर किसी चीज का weight measure करना है, तो हम क्या measure करके दे दे देंगे, normal reaction, मेशर करके दे देगे कि इसका बेट मेशर करना है तो हम क्या मेशर करके दे देगे नॉर्मल रियाक्षन चलो, यह A asADA से perseverance से उपर जा रहा है इसमें तुम चूहा बनकर बैठ सकते हो तो लिफ्ट के अंजर चूहा बनकर बैठ गया जैसे ही चूहा बन कर बैठें, ये कौन सा frame है, accelerated frame है, तो pseudo force लगाओगे, नीचे की तरफ, कौन सा frame है, accelerated frame है, तो pseudo force लगाओगे, नीचे की तरफ, कित्ती लगी, ma, इसके उपर और क्या लगेगा, इसका weight, नीचे की तरफ, mg, और ये lift इसके उपर, उपर की तरफ क्या लगाए उपर ही तरफ क्या लगया, नॉर्मल रियाक्शन, अब ये बॉडी किसमें आ गई, एकलिब्रियम में आ गई, आप चूहा बनकर अंदर बैठ है, चूहा बनकर अंदर बैठते ही क्या किया आपने, इसकी असलिडेशन पलट कर नीचे लगाई सूडो म, इसका वेट म जी और इस समय, this is the effective gravity this time, n is equals to m into a plus g, इसको g effective भी कहते है, overall देखो इसका वेट क्या हो गया है, बढ़ गया है, तो इसका apparent weight क्या दिखेगा थोड़ा सा, जादा दिखेगा, भारी feel होगा इसको, क्योंकि इसका mg से जादा weight आ रहा है, ma plus mg, similarly यहाँ पर वेट कम हो जाएगा, आप च में, इसका weight नीचे लगेगा mg, और normal reaction उपर, लो क्या बताता है, weight बताता है, generally normal reaction किसके बराबर होता है, mg के बराबर होता है, generally normal reaction mg के बराबर होता है, most of the time, जब non-accelerated frame होता है, अभी normal reaction change हो गया, तो weight change हो गया, यहाँ normal reaction क्या आ रहा है, m into a plus g, acceleration product के नीचे लगा यह, equate क कर दिया, n plus ma is equals to mg, यहां से क्या बनेगा, n plus ma equal to mg, n plus ma equal to mg, acceleration को पर लगाया, normal reaction, उपर की तरफ, normal reaction कौन लगाता है, surface, normal reaction, so n plus ma is equals to mg, तो n हो गया, mg minus ma, तो इसका apparent weight क्या हो जाएगा, कम feel होगा, g minus a, तो जब body नीचे आती है किसी acceleration से, तो weight कम feel होता है, और उपर जाती है तो ज्यादा feel होता है, उपर जाती है तो weight increased feel होता है, नीचे आती है तो weight decreased feel होता है, जैसे हम लोग बैठते नहीं, वो free fall, जूले होते हैं, जो जूले अचानक से नीचे आते हैं तो गुद्गुदी होती है. It's a torture. Anyways, जब नीचे आते हैं तो गुद्गुदी क्यों फिल होती है? क्योंकि हम weight कम feel करते हैं. अब यही मानलो कि यह lift G acceleration से नीचे गिरने लगे. एक lift rope से बंधी है और उसका rope काट दो G acceleration से नीचे किरने लगी जैसी G से नीचे किरेगी A की value G आ जाएगी G minus G 0 तो इसका apparent weight 0 हो जाएगा तो जब आप free fall करते हो उस time आपका apparent weight 0 होता है कहीं लिख सकते हो यह बात आप कि free fall में जब आप free fall करने लगोगे तब आपका acceleration कितना हो जाएगा यह acceleration G हो जाएगा और normal reaction कितना आजाएगा 0 तो इस time आप weightlessness की condition में चले जाते हो आपका कोई weight नहीं होता तो free fall के वागत आपको अपना weight ही feel नहीं हो रहा है normal reaction लगना बंध हो किया है clear हुआ अच्छा बेटा ध्यान देना acceleration लिखा हो अगर यहाँ पर 5 meter per second velocity लिखिये तब यह गलती मत करना यह सब कब करना है apparent weight का logic कब valid है only in accelerated frame कई बार क्या होता है examiner आपको फसाने के लिए क्या करता है यहाँ पर 5 meter per second लिख देता है अगर यह constant speed से move कर रही लिफ्ट तो apparent weight कुछ change नहीं होगा original weight के ब्राबर कई बार होता है देगा 5 meter per second से नीचे आ रही है आपको लग रहा है नीचे जा रही है तो weight कम हो जाएगा acceleration से acceleration से नीचे जाएगी तब weight कम होगा सवाल भी एक लिए लिए हमने 2003 का क्या सवाल है a man weighs 80 kg he stands on a weighing scale in a lift which is moving upwards with a uniform acceleration of 5 meter per second square acceleration है what would be the reading on the scale actual weight कितना है 80 lift किधर जा रही है उपर इसके नदर man खड़ा है 80 kg का कितना 80 kg का lift किधर जा रही है उपर कितने acceleration से 5 meter per second square तो इसका apparent weight क्या होगा बढ़ जाएगा उपर जा रही है तो apparent weight increase कर जाएगा तो 80 से तो ज़्यादा ही होगा मतलब 800 Newton से ज़्यादा होगा weight तो Newton में होता है तो 800 Newton से ज़्यादा होगा एक ही option है 1200 Newton यही आंसर होगा खतम solve भी करने के जरुबत नहीं थी यह तो आपकी test कर रहे थे कि आप कितना पढ़के आते हो 12 Newton is the answer क्या ही solve करोगे भाई जब उपर जाता है तो weight बढ़ता है इसका weight 800 Newton है उपर जाता है 12 हो जाएगा चाहो दो solve कर लो normal reaction कितना आएगा success में ma plus mg आएगा yes or no नीचे क्या लगेगा ma और नीचे ही क्या लगेगा mg और उपर क्या लगेगा normal reaction so m into a plus g m कितना है 80 a कितना है 5 plus g कितना है 10 15 into 80 कितना हो गया 120 आया 1200 Newton clear 1580 120 1200 Newton clear तो बिना इसको बिना solve किये कर सकते थे उपर जा रहा है तो weight बढ़ेगा इसका weight 800 है तो उपर जाते हैं 800 से बढ़ा 800 से बढ़ा एक ही option है 1200 0 कब होगा जब free fall कर रहा हो next Newton's third law third law क्यों कहता है every action has equal and opposite reaction simple सी बात है मालो यह block of mass M यहाँ पे एक platform के उपर रखा है तो block पे जो force लग रही है वो mg है कौन लगा रहा है अर्थ लगा रही है वो action है कि reaction है वो कुछ भी नहीं है mg न action है न reaction है कुछ नहीं है वो तो इसका अर्थ के साथ जो खेल चलना है उसकी force है जो block और इस platform के बीच की forces है action reaction वो अलग है यह mg तो अलग force है mg से तो इसको अर्थ अपनी तरफ खीच रहा है इसका reaction तो यह होगा कि अर्थ को अपनी तरफ खीचेगी mg force से जब अर्थ हमें mg force से नीचे खीचता है तो हम भी अर्थ को mg से उपर खीचते है वो हमारा reaction है और action क्या है जो अर्थ ने हमें खीचा ज्यान से, action and reaction acts on different bodies, याद रखना action and reaction किस पे आट करते हैं अलग-अलग body पे आट करते हैं action and reaction acts on different bodies, तो ये mg इस कहानी में कहीं नहीं आई इनका action reaction क्या होगा कुछ नहीं, ये block mass पे normal reaction लगाएगा और block sorry, mass block पे normal ये action reaction है, action reaction क्या होते हैं, pair होते हैं, equal and opposite होते हैं and acts on different bodies acts on different body action reaction क्या होते हैं बराबर होते हैं, opposite direction में होते हैं and acts on different body, तो ये जो नीचे platform है, ये mass पे क्या लगाएगा, normal reaction और mass platform पे क्या लगाएगा, normal reaction इस खेल में mg का कहीं रोल नहीं है, mg तो M पे force है M G का action reaction pair अगर धूड़ना है देखो N क्या हो गया N हो गया normal reaction on mask यह हो गया action यह किस पे लग रहा है M पे किस पे लग रहा M पे लग रहा और यह हो गया reaction यह किस पे लग रहा platform पे लग रहा clear यहाँ पे देखो अगर इस M को देखें तो M G से कौन खीच रहा है इसे earth अपनी तरफ तो earth को यह क्या करेगा M G से अपनी तरफ खीचेगा तो यह क्या हो गया action action किस पे लग रहा M पे लग रहा ठीक है concept clear होना चाहिए concept नहीं क्लियर होता बच्चे सोस्ते M G का M G है action और N है normal reaction M G उस पे अर्थ का पार्ट ही नहीं है normal reaction ही दोनों पे लग रहा है M G तो यस वाले खेल का पार्ट है अर्थ ने इसको M G से कीचा इसने अर्थ को M G से कीचा यह क्या है reaction किस पे लगा अर्थ पे लगा तो action और reaction किस पे आड़ कर रहे हैं किस पे आड़ कर रहे हैं डिफरेंट बॉड़ी इस पे हैं M G से अर्थ ने इसको नीचे कीचा इसने M G से अर्थ को उपर कीच लिया यह M G लग रहा है M पे यह M G लग रहा है अर्थ पे Next, conservation of linear momentum तो सभी को पता है F is equals to dP by dt होता है अगर F external 0 कर दें तो dP की value 0 हो जाएगी मतलब delta P 0 है यानि change in momentum 0 है तो momentum constant होगा तो सभी को यह कहानी तो पता होगी कि अगर external force 0 होती है तो change in momentum 0 होता है और momentum क्या होता है constant होता है किसका? system का So, अगर F external पूरे system पे 0 है किसी system पे external force 0 है तो change in momentum system का 0 होता है और system का momentum क्या होता है? constant होता है F is equals dP by dt, F 0, dP 0, delta P 0, momentum constant तो external force 0, momentum constant recoil of gun सबने पढ़ लखा है कि जब बंदूग चलती है तो कोई external force नहीं लगती है Before hitting, what is the initial momentum of system? 0, P initial, initial momentum of system is 0 किसका momentum है बेटा? पूरे system की बात हो रही है System का initial momentum 0 है, यहां से यहां तक में कोई external force नहीं आई है F external 0 है, यानि momentum change नहीं हो सकता Second law यहीं तो बोलता है, rate of change of momentum is equals to force applied यानि momentum तभी change होगा जब force apply होगी यहां से यहां आने में external force क्या है? 0 तो जितना momentum यह है, उतना momentum यह होगा यानि final momentum को भी क्या होना चाहिए? 0 किसका final momentum बेटा? system का individuals का नहीं, पूरे system का bullet और gun के system का initial momentum 0 तो bullet और gun के system का final momentum भी 0 हो जाएगा है ना मानलो bullet का mass M है, bullet की velocity V gun का mass capital M, gun की velocity U तो बेटा, final momentum 0 हो गया, इसका momentum positive, उसका negative दोनों एक दूसरे को cancel कर देंगे यानि M V is equals to M into U clear? final momentum भी क्या होना चाहिए? 0 momentum कैसी quantity होती है? vector तो इधर M V बना, इधर M U बना, एक दूसरे को cancel कर दिया अब यह सब हम लोग कहा पढ़ेंगे आगे? यह सब हम लोग आगे फिर से पढ़ेंगे collision के वक्त, तो यह फिर से continue होगा ठीक है? conservation of momentum अभी हम लोग आगे भी पढ़ेंगे कहा? work energy के बाद तो crash course में हम लोग work energy के बाद इसको फिर से पढ़ने वाले हैं तो डरो मत, इसमें वो bomb explosion वाले कोशन, कोलिजन अले कोशन सब कराएंगे rocket propulsion पे आते हैं rocket propulsion की बहुत लंबी कहानी है मैं आपको बहुत ही short में summary बताता हूँ पहली बात, rocket propulsion is based on Newton's third law किस तरह से third law पे based है? rocket क्या करता है? exhaust gas पे force लगाता है नीचे की तरफ, force on exhaust gas exhaust gas पलट के rocket पे उपर के तरफ force लगाती है that is the thrust on rocket सारी logic यही है, ठीक है? देखो, एक है rocket यह माल लो rocket है इसको R बोल दिया और यह exhaust gas है ठीक, तो rocket क्या करता है? exhaust gas पे नीचे force लगाता है force on exhaust gas और exhaust gas क्या करती है? पलट के rocket पे force लगाती है तो यह कौन सा law हो गया? Newton's, third law rocket exhaust gas को नीचे force के साथ फेकता है exhaust gas उपर rocket को force के साथ ले जाती है so force on rocket magnitude wise is equals to force on exhaust gas तो यदि मुझे exhaust gas की force मिल जाए तो मुझे rocket की भी force मिल जाएगी अच्छा जो rocket का system होता है बेटा, rocket propulsion यह variable mass system है यहाँ mass constant नहीं होता क्या है? variable mass system है क्यों? क्योंकि लगातार gas जब नीचे से निकल लही है तो rocket का mass लगातार कम होता जाता है लगातार इसमें से exhaust gas निकल लही है तो rocket का mass समय के साथ कम होता जाता है ठीक है, so rate of, rate of, ग्यास कैसे निकल ले, क्योंकि fuel burn हो रहा है, लगातार नीचे से ग्यास निकल ले, ग्यास क्यों निकल ले, क्यों क्यों निकल ले, क्यों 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 क् रॉकेट प्रपल्शन, रॉकेट प्रपल्शन किस पे बेजड है, न्यूटन्स के थर्ड लॉप पे बेजड है, रॉकेट एग्जॉस गैस पे नीचे फोर्स लगाता है, एग्जॉस गैस रॉकेट पे उपर थ्रस्ट लगाते हैं, एफ रॉकेट बोल दो या उसी को थ्रस् thrust on rocket thrust रिखलेते हैं rocket exhaust gas पे नीचे क्या लगाता है force लगाता है और exhaust gas के उपर thrust लगाते है और rocket इसी से उपर जाता है rocket कैसा system है? variable mass system है क्यों? क्योंकि लगातार fuel burn होता रहता है और fuel burn होता रहता है तो लगातार mass कम होता रहता है so variable mass system है rate of fuel burning को हम लोग बोल देते हैं चलो dm by dt यानि इस rate पे mass कम होता जाएगा जिस rate पे fuel burn होगा dt time में dm fuel burn हो गया so dm mass कम हो जाएगा dt time में variable mass system नहीं समझ में आया rocket क्यों variable mass system है क्योंकि लगातार इसके अंदर fuel burn हो रहा है और exhaust gas के form में बाहर जा रहा है तो लगातार rocket का mass कम हो रहा है किस rate पे कम हो रहा है rate of fuel burning dm by dt किस rate पे mass कम हो रहा है जिस rate पे fuel burn हो रहा है dm mass fuel dt time में यह देखो in starting में हमने बोला starting में t is equals to 0 rocket का mass m0 है rocket की velocity वी नॉट है, ठीक है, कहानी शुरुवात की हमने T is equals to 0 पे, रॉकेट का मास M0 है, रॉकेट की विलॉस्टी वी नॉट है, कुछ समय बीद गया, T is equals to T टाइम पे आ गया, रॉकेट का मास कम हो गया, M हो गया, रॉकेट की विलॉस्टी बढ़ जाएगी, V हो जाएगी, रॉक इनिशली वी रॉकेट मूव कर रहा है, V0 वी नॉट किया है, इनिशल व्लॉस्टी 10 पी हो सकती है, रॉकेट स्टार्ट स्टार्स फिलॉकेट हो सकता था, इनिशल मास Ments है यह रॉकेट का इनिशल मास, launch time का मास M0 है और यह rocket की initial velocity है फिर क्या हुआ समय बीता fuel burn हुआ और fuel burn होते होते rocket का यह इस instant का मास है T is equals to T तो यह क्या है instantaneous mass लगातार mass change हो रहा है instantaneous mass instantaneous mass तो rocket कैसा है variable mass system V velocity क्या है इसकी velocity after time T ठीक है U क्या है बेटा U है speed of exhaust gas relative to rocket ध्यांसे U exhaust gas speed of burned gases relative to rocket U क्या है exhaust speed of burned gases relative to rocket U क्या है exhaust gas की speed relative to rocket याद रखेंगे हमेशा कैसी है relative to rocket U is speed of exhaust gas exhaust gas क्या होती ही बेटा नीचे से निकलती रहती है तो U क्या है speed of exhaust gas relative to rocket अगर U को हम लिखें तो U is actually speed of exhaust gas minus speed of rocket velocity of exhaust gas minus velocity of rocket यह है U U is the speed of exhaust gas relative to rocket पर कभी यहा तक सवाल गया नहीं इतने अंदर तब बट लिख सकते हूँ speed of exhaust gas with respect to rocket V0 M0 initial velocity and mass of rocket V and M velocity and mass of rocket after time T ठीक है तो यह सब चीज़े लिखी थी नीचे V0 M0 initial velocity and mass of rocket and V and M velocity and mass after time T और definitely बेटा क्या होगी दो बातें याद रखो कि velocity समय के साथ बढ़ेगी और mass समय के साथ rocket का कम होता जाएगा क्योंकि exhaust gas बाहर निकलती जाएगी तो M M0 से कम होगा U बेटा constant होता है U को constant रखा जाता है exhaust gas की speed को ठीक इतना data clear है velocity लगातार बढ़ेगी mass घटेगा U को constant रखेंगे U क्या है relative velocity of gas with respect to rocket अब आपको तीन बाते याद करनी है पहला force on exhaust gas बेटा force on exhaust gas is U dm by dt U dm by dt force thrust on rocket बेटा force जो thrust की rocket में वो किसके बराबर है force exhaust gas के ही बराबर है तो thrust force इतनी ही हो जाएगी U dm by dt velocity of rocket after time t V is equals to V naught plus log E M naught by M यह velocity of rocket after time t यही तीन बातें आपको पकड़नी हैं एक चीज़ और भी बता देंगे तो तीन बातें आपको याद रखनी हैं पहली force on exhaust gas यहीं चैज़ सवाल मिलेंगे आपको force on exhaust gas U dm by dt दूसरा force of thrust on rocket बेटा यह force on exhaust gas के बराबर होता है U dm by dt और तीसरा velocity of rocket after time t initial velocity plus log e m0 by m initial velocity plus log e m0 by m एक चीज़ और पूछता है that is acceleration of rocket जब acceleration of rocket की बात करें तो आप free body diagram बनाए rocket का at time t free body diagram अगर हम rocket की बात करें तो rocket पे कौन-कौन सी force लगेगी हमें क्या निकालना है हमें क्या निकालना है acceleration of rocket निकालना है तो acceleration of rocket के लिए क्या बनाना पड़ेगा free body diagram of rocket at time t तो rocket पे कौन-कौन सी force लगेगी एक तो exhaust gas इसके उपर तरफ लगाएगी F thrust एक rocket का weight लगेगा M G F exhaust तो नहीं बोल ले हो वो तो exhaust gas पे force लगेगी free body diagram पे body पे जो forces लगती है वो लिखे जाती है तो rocket पे कौन सी force लगेगी एक तो exhaust gas thrust लगाएगा एक rocket का weight नीचे लगेगा M G rocket पे कौन-कौन सी force है एक तो thrust एक इसका weight M G और rocket की acceleration उपर A तो बेटा क्या equation बन जाएगी F thrust minus M G is equals to M A ठीक है तो यहाँ से आप rocket का acceleration भी निकाल सकते हो F thrust minus M G is equals to M A यह rocket का हमने free body diagram बना लिए यह lecture थोड़ा स्टो रखा हमने काफी conceptual चीज़े थी बाकी rocket की कहानी में इससे यादा कुछ समझने की tension नहीं लो पहली बात क्या याद रखनी है rocket की कहानी में किस पे based है third log क्याता system है variable mass system है क्यों variable mass है क्योंकि समय के साथ rocket का fuel बन होता रहेगा और बाहर exhaust gas निकलती रहेगी किस rate पे बन हो रहा है dm by dt dm mass dt time में गायब हो रहा है ठीक rocket कैसे उड़ता है rocket exhaust gas पे force लगाता है force on exhaust gas exhaust gas पलट के rocket पे thrust लगाती है equivalent opposite ये action है exhaust gas पे लगता है ये reaction है rocket पे लगता है आगे बात हुई starting में हमने rocket की velocity v0 मानी 0 भी हो सकती है mass m0 माना t time के बाद mass कम हो गया dt time में निकल रहा है dm mass dt time में निकल रहा है mass m हो गया velocity v हो गई v velocity v0 से बढ़ी होगी velocity लगातार बढ़ रही है और mass m m0 से छोटा होगा mass लगातार खट रहा है इसके बाद हमने बोला जो exhaust gas है वो u velocity से निकल रही है और u हमेशा constant रहता है what is u relative velocity of exhaust gas with respect to rocket हो गई इत्ती बात फिर हमने निकला कि exhaust gas पर क्या force होती है u dm by dt thrust on rocket same as force on exhaust gas u dm by dt same होता है एकदम u dm by dt same होता है एकदम initial mass m क्या है mass at time t clear है यह तो बात सही m0 क्या initial mass m after time t फिर क्या है अगर acceleration of rocket पे सवाल है तो rocket का fbd बनाना अगर acceleration of rocket पे सवाल है तो rocket का fbd बनाना अगर acceleration of rocket पे सवाल है तो rocket का fbd rocket पे क्या-क्या force लग रही है एक तो thrust एक उसका weight और acceleration MA ठीक है, so F thrust minus MG is equals to MA, clear है acceleration of rocket पर अगर सवाल दिखे तो rocket का FBD बनाना इसके उपर 4 से 5 सवाल आए है तो एक दो हम लोग discuss कर लेते हैं आज की class में, CBC IPMT 1999 क्या पूछा है if force on rocket having exhaust velocity of 300 meter per second is 210 newton, then rate of combustion of the fuel is rate of combustion of fuel क्या मांग रहा है आप से rate of combustion of fuel यानि आप से dm by dt मांग रहा है, क्या दिया है आपको force on a rocket यानि आपको thrust दे रखा है rocket पे लगने वाली force thrust किस पे लगता है बेटा rocket, so force if force on a rocket having exhaust velocity, आपको u दे रखा है, exhaust velocity 300 meter per second force on a rocket having exhaust velocity, force किती है 210 newton force क्या होती है thrust, आप से dm by dt पूछा है, बेटा बहुत असान है f thrust is equals to u dm by dt खतम, f thrust कितना है 210, u कितना है 300 into dm by dt 0 से 0, मर गया 7 3s are 21 sorry, 3 7s are 21 काटने के लिए मैं इतना बेताब था 3 7s are 21 3 10s are 30 तो dm by dt हो गया 7 by 10 SI unit में तो बेटा, SI unit में क्या होगा 0.7 kg पर second clear है एक और सवाल मैंने लिया है वो भी मैं करा देता हूँ बाकि आप खुद से कर सकते हो next, CBSC AI PMT 1998 क्या है a 5000 kg rocket is set for vertical firing mass of rocket दे रखा है the exhaust speed is 800 meter per second exhaust speed दे रखी है the exhaust speed is 800 meter per second देखो यू ही होता है वो to give an initial upward acceleration rocket को acceleration कित्ती देनी है 20 meter per second square to give an initial upward acceleration of 20 meter per second square the amount of gas ejected per second यानि dm by dt ही तो पूछा है the amount of gas ejected per second to supply the needed thrust will be amount of gas ejected per second यानि आप से क्या पूछा है dm by dt फिर से पूछा है amount of gas ejected per second जितना fuel burn होगा per second उतनी gas eject होगी per second उतना mass lose होगा क्या दे रखा है U दे रखा है A दे रखा है और mass of rocket भी दे रखा है 5000 kg आप से पूछा क्या है dm by dt पूछा है dm by dt पूछा हुआ है dm by dt क्या किया जाए बेटा क्या किया जाए पहले f thrust निकाला जाए acceleration दे रखा है rocket का dm by dt कहां से आएगा बताओ f thrust is equals to u dm by dt यू पता है dm by dt यही तो निकालना है और f thrust यही नहीं पता है बताओ क्या करें a 5000 kg rocket is set for vertical firing the exhaust speed is 800 meter per second to give an initial upward acceleration इसका क्या काम है the amount of gas ejected dm by dt निकालना है f thrust equals u dm by dt यह चाहिए यह पता है f thrust कैसे निकलेगा बेटा free body diagrams है rocket का f v d बना लो यह रहा rocket उपर क्या लगेगा इस पर f thrust rocket का mass m नीचे क्या लगेगा mg उपर जा रहा है a acceleration से so f thrust minus mg is equals to m हो गया बेटा f thrust यहां से निकला आया f thrust is equals to ma plus mg is equals to m a plus g m कितना है rocket का 5000 और a कितना है 20 5000 20 plus g 10 ही दिया होगा g 10 कितना हो गया 30 सब पांच हजार इंटू अब एफ थ्रस्ट का एक्वेजिन बना लो f thrust is equals to u dm by dt यहां पर पांच हजार इंटू 30 is equals to u कितना दे रखा है 800 इंटू dm by dt यहां से 15 1500 बटे 8 so 8 1 जा 8 70 8 8 64 60 8 7 56 40 85 40 kg per second 187.5 kg per second तो यही 3-4 formula आपको इसमें use करने होगे यही 3-4 concept से हो जाएगा तो यहीं पर आज का lecture से होता है समाप कल हम उठाएंगे friction पढ़ाई करते रहे हैं झाहले से होगागे विशा करने हो जाएर पारी हैм